अस्सलाम and welcome to another episode of Discovering podcast. और आज ECommerce के बारे में जो हम uh, पहले भी एक दो एपिसोड्स कर चुके हैं उसको मज़ीद हम स्ट्रेंथन करने के लिए ECommerce की एक रीसेंट हमने देखी होगी बड़ी एक वायरल इनकी वीडियोस गई हैं, ख़ासतौर पे जुनैद अकरम वाली वीडियो जो है वो बहुत ज़्यादा वायरल गई थी। ECommerce के ऊपर इनका एक बड़ा स्ट्रॉन्ग किस्म का एक्सपीरियंस है, ओपिनियंस हैं और एक एक digital marketing के ऊपर जो स्ट्रेटेजी है उसके ऊपर भी एक बड़ा एक जानना चाहेंगे इनसे। We have got seven figures के सीईओ Usama Khan. अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं?
वालेकुम अल्हम्दुलिल्लाह thank you for having me.
Usama भाई, सबसे पहले तो यार आपका इंट्रो भी बहुत लोग दे चुके हैं, आपके जो है वो लोगों ने एक्सपीरियंसेस भी सीख लिए हैं, फेलियर भी सीख लिए हैं, सक्सेस भी सीख लिए हैं।
हम्म सही है
मैं प्रैक्टिकल बात पे लेकर आता हूँ, सही है ना?
सही है
जो नीचे लोग कमेंट कर रहे होते हैं वो सारे कमेंट पढ़ के आया हूँ, ठीक है ना?
ठीक है।
पहले तो आप ये बताओ, मैं आगे इस पर बात लेके चलूँगा। आज लास्ट podcast आपका आया है छः सात महीने पहले, जो यूट्यूब पे अभी अवेलेबल है।
हम्म हम्म
ECommerce नवंबर 2023 के अंदर हम बैठे हुए हैं। नवंबर 2023 में ECommerce के क्या हालात हैं, इकोनॉमिक कंडीशंस के हिसाब से कैसे ट्रेंड चेंज हुए हैं, और ये जो डॉलर के मसले हुए हैं इस पर अगर कुछ हाईलाइट करो आप।
हम्म हम्म। देखें अब पहले भी स्टांस मेरा ये था और अभी भी मेरा यही है।
हम्म
यानी अगर मैं पहले कुछ हमारे पास ब्रांड्स है, ज़ाहिर बात है मेरी मार्केटिंग एजेंसी है तो वहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट ब्रांड्स हम के साथ काम कर रहे होते हैं।
हम्म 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 हम्म
तो मैं स्पेसिफिक तो किसी का नाम नहीं ले पा ले पाऊँगा, स्पेसिफिक नंबर तो नहीं दे पाऊँगा, लेकिन मैंने एक चीज़ नोट की कि जब सब अभी जो ये इमरान खान की हुकूमत अभी गई है, सबसे शदीद जो टेन्योर था जिसमें हर कोई बोल रहा था इकोनॉमी अब तो अब क्या होगा, अब तो मुल्क का क्या होगा, सबसे बेस्ट परफॉर्म किया है मेरे सारे क्लाइंट्स ने।
हम्म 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 गई, हाँ, बाईस से तेईस में।
जी।
ओके, क्यों?
क्यों? अब अब इसका मतलब क्या कि सबको शॉपिंग की पड़ गई थी इसके बाद?
हाँ हाँ
नहीं, लॉजिक ही नहीं है। लॉजिक ये थी जो मैं शुरू से कहना चाह रहा हूँ, वो बात ये थी कि आपकी जो रिटेल सेल्स है उसके कंपैरिजन के अंदर जो ECommerce का चंक है, जो लोग ECommerce पे शॉपिंग कर रहे हैं बहुत कम लोग हैं।
हाँ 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 हम्म हम्म
इवेंचुअली इन सारे लोगों को ECommerce पे आना पड़ेगा क्योंकि ज़िंदगी आपकी तेज़ होती जा रही है, ठीक है, कन्वीनियंस लोग ढूंढना शुरू हो गए हैं, तो ECommerce सबसे बेस्ट ऑप्शन होता है।
हम्म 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 हम्म
ये पहले क्यों नहीं था?
हम्म हम्म
क्योंकि मार्केट नहीं थी, लोगों लोग ट्रस्ट नहीं करते थे, लोगों को पता नहीं था, लोग एजुकेटेड नहीं थे कि यार ECommerce पर हम शॉपिंग भी कर सकते हैं।
हम्म हम्म
मैं वन टीयर की बात नहीं कर रहा, मैं मिडिल क्लास की बात कर रहा हूँ, मैं लोअर क्लास की बात कर रहा हूँ।
हम्म
अब आप जब देखेंगे तो आपको वो अंदरून सिंध के अंदर से भी आपको ऑर्डर्स मिल रहे होंगे, अंदरून पंजाब से भी ऑर्डर मिल रहे होंगे, अब तो के पी के से भी अच्छा खासा ऑर्डर्स मिलना शुरू हो गए।
हम्म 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 हाँ हाँ बिल्कुल।
तो मार्केट इवेंचुअली मेच्योर होती है ना, तो उसका चंक बढ़ जाता है, ठीक है।
हम्म
अभी ऐसी बात है कि आपने एक नीश पकड़ी, वो उस वक्त बहुत छोटी सी है।
हम्म हम्म हम्म
मैं फॉर एग्जांपल अभी मैं बाहर खड़ा हुआ था तो हम तारिक रोड इतनी कितनी किस हवाले से मशहूर है, ये कपड़ों की हिसाब मार्केट है, जो फैशन की मार्केट है।
हम्म हाँ बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म
लेकिन पहले जो है वो मेरा भाई है, वो बॉडी बिल्डिंग करता है, ठीक है।
हम्म हम्म
तो उस वक्त इसको अगर कोई सप्लीमेंट्स लेने होते थे, वे प्रोटीन वगैरह, तो इसको सिर्फ एक जगह जाना पड़ता था, टाइम मेडिकोस, जो मुझे याद है, मैं मैं साथ जाता था तो मुझे पता था।
हम्म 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 हाँ बिल्कुल सही। हम्म हम्म हम्म
अच्छा मैं नहीं करता बात है बॉडी बिल्डिंग तो मेरी सेहत से लग जाता आपको।
बहुत फ़र्क है।
<laughs> ठीक है तो अब अब जाके देखें आपको आपको हर जगह इसके पूरे पूरे ब्रांड्स मिलने शुरू हो जाएंगे।
हम्म।
और बिल्कुल मतलब एसी की दुकानें, पहले तो सब कुछ नहीं था ना, आप सदर जाते थे, टाइम मेडिकल जाते थे या वो एक कौसर पे जाते थे।
हाँ हाँ। कौसर पे जाते थे। हम्म।
तो अब आप देखें इसी तरीके से ECommerce भी अपनी मार्केट को मेच्योर होना था कभी ना कभी।
हम्म हम्म।
तो जब मार्केट मेच्योर हो रही होती है तो एक्चुअल जो आ, आपका अंदर घुसने का तो पीरियड होता है ना, सबसे बेस्ट पीरियड।
हम्म हम्म हम्म।
अच्छा ये रिस्की भी होता है, ठीक है, लेकिन आपको उसको फोरकास्ट करना पड़ता है कि आगे क्या होगा, आपने सारी कंडीशन को देखना पड़ता है।
हाँ जब मैच्योर हो रही थी। हम्म। हम्म।
तो पॉसिबिलिटीज़ मुझे बड़ी लगती थी कि यार ECommerce की Pakistan की मार्केट बूम करेगी आगे जाके, और ये सिर्फ मैं नहीं बहुत सारे लोग और बोल रहे थे।
हम्म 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 हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो वहाँ उस टाइम के ऊपर जो लोग घुस गए, वो ब्रांड्स हों, वो छोटे जो सेलर्स हों, और उन्होंने ब्रांड बना लिया।
हम्म हम्म
बहुत सारे लोग तो घुसे, उन्होंने बोला Dropshipping करेंगे, पैसे बनाए, अब वो प्रोडक्ट ऑब्सोलीट, आपका आप फिनिश हो गए, ठीक है।
हाँ। हम्म। हम्म गया काम। हम्म।
ब्रांड हमेशा मैंने फोकस किया था कि ब्रांड बनाने पर बात की, की जाए, उस वक्त पैसे लगाए जाएं, वहाँ ब्रांड बिल्डिंग के ऊपर थोड़ा सा मार्केटिंग, एक मार्केटिंग है, एडवर्टाइजमेंट है बिजनेस को बेचने की, एक बिजनेस बनाना है, एक ब्रांड बनाना है।
ब्रांडिंग हाँ। हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो मैं हमेशा बात करता था ब्रांड बनाने की।
हम्म। हम्म।
अब लोग जिसके ऊपर ट्रस्ट करते हैं वो ब्रांड के ऊपर करते हैं कि यार हम जो है वो किसी ब्रांड से चीज़ ले लें, ठीक है।
हम्म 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 हम्म।
आप, आप, अब आप देखेंगे मेडिसिन पहले आपको हर, हर जगह मिल जाती है, अभी मिल जाती है, लेकिन बहुत सारी ऑडियंस बोलती है यार हम जो है ना एक स्पेसिफिक उस पर चले जाएं, ठीक है, कोई अच्छा ब्रांड उस पर चले जाएं, हम दबागों से ले लें जाके, हम किसी से फूड पांडा पे भी आ गए, तो ट्रस्ट बढ़ना शुरू हो गया लोगों का कि यार हम ब्रांड की तरफ जाएं, क्योंकि मार्केट मैच्योर होती है, यही होता है।
हाँ हाँ। ऑल हम्म हम्म हम्म। अब तो फ़ोन पांडा पे भी आ गई है तो उस पर से हम्म। हम्म। लेकिन ये तो के में होगा ना कराची लाहौर इस्लामाबाद में हो गया होगा या चलो हमने हैदराबाद कर लिया मुल्तान कर लिया।
इसका रिपल इफेक्ट आता आएगा ना। मैं ये देखें अभी अभी शहर सबसे पहली चीज़ अडॉप्ट कर, इंटरनेट भी आएगा तो सबसे पहले किसने अडॉप्ट किया होगा, ठीक है, तो इसका रिपल इफेक्ट आएगा और आगे आगे जाएगा।
हम्म। हम्म के हम्म।
अब आप देखें ना कि जो बड़े शहरों के अंदर भी जो अंदरून सिंध से अंदरून पंजाब से आके लोग काम कर रहे हैं, वो भी तो घर जाके बात बताते होंगे ना, वो अपने घर वालों को एजुकेट करते होंगे, तो इवेंचुअली मार्केट मेच्योर होती रहेगी।
हम्म हम्म हम्म। हाँ हाँ। हाँ हाँ। हाँ बिल्कुल।
हाँ, अनफॉर्चुनेटली Pakistan के अंदर थोड़ा सा इलिटरेसी रेट थोड़ा सा ज़्यादा है, तो वक्त ज़्यादा लग सकता है।
हम्म। हम्म हम्म।
मे बी हंड्रेड परसेंट हम उस तरह ना पहुँच पाएँ जिस तरीके से यूएस है या अमेरिका है, और मुझे लगता भी नहीं कि हम उस तरह हम पहुँच सकते हैं, लेकिन एक एक चीज़ का चंक बढ़ता रहेगा।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। हाँ वो तो बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म।
मार्केट चाहे कहीं पे भी जाए, कपड़े पहनने लोगों ने ख़त्म नहीं करने, ठीक है, ग्रॉसरी लेनी लोगों ने ख़त्म नहीं करनी, तो लोग शॉपिंग नहीं छोड़ सकते।
हम्म। हम्म।
ईद के ऊपर लोगों ने शॉपिंग करनी, कम करें ज़्यादा करें अलग बात है, लेकिन करेंगे।
हाँ लेकिन करेंगे। हम्म, लेकिन इसमें ठीक है आपने कहा अभी ये लास्ट एक दो साल में जो है ना वॉल्यूम इमरान खान की गवर्नमेंट के बाद बढ़ा है ठीक है ना काम।
ये इमरान खान की गवर्नमेंट, तो मैंने कहा था कि वो सिचुएशन ऐसी थी कि पूरी इकोनॉमी डाउन थी, लेकिन हुआ नहीं ECommerce के ऊपर।
हाँ वो सोचन हाँ लेकिन हुआ नहीं सही है ना। लेकिन फिर भी जो हालात पीछे चले हैं एक डेढ़ साल तक जो डॉलर 170 से 300 320 तक जब चला गया तो उसमें जितना वॉल्यूम बढ़ना चाहिए था उतना भी तो नहीं बढ़ा होगा ना।
हाँ मे बी शायद ना बढ़ा उतना, लेकिन बढ़ा तो है अल्टीमेटली, ठीक है।
हाँ हाँ हाँ। हम्म हाँ बड़ा है।
और, और आप अब मैं, मैं आपको, मैं I am still very confident कि अगर किसी, किसी ने अपनी दो साल तीन साल पहले से आज भी अगर इनफैक्ट आज भी चलो आज दे रहा है दुरुस्त है, आज भी अगर ब्रांड बिल्डिंग में आप काम करें पाँच साल के अंदर अगर, अगर आप ब्रांड बन, बन, अगर बन जाए, बना लें अपना, लोगों का ट्रस्ट गेन कर लें, अपनी रिटेंशन रेट मेंटेन कर लें, अपनी कस्टमर के अच्छे कस्टमर एक्वायर कर लें, तो आप देखिए कि आप चलें सेंट्स एंड स्टोर्स की एग्जांपल लेते हैं, कहाँ है बूटस्ट्रैप बिजनेस हुआ था, उसके बाद तो वीसी फंड भी नहीं था, ठीक है।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म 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 हम्म। हम्म। हाँ हाँ। हम्म। बिल्कुल हम्म। हम्म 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 हम्म।
और सेंट्स एंड स्टोर्स की बॉटल आप देखें, एक ही बॉटल है, शुरू से वही बेहतर है, आज तक वही बेहतर है, ठीक है।
हम्म हाँ वो अब तक वही है।
लेकिन आप देखें कहाँ खड़ा है ब्रांड
क्या उसके पीछे आप सक्सेस क्या रखती है? रीज़न क्या है?
सर आपके सामने। आप रिटेल, आप, आपको पता है अभी कितनी सारी उन्होंने आउटलेट्स खोली हैं और कितनी सारी पाइपलाइन के अंदर हैं, एक्सपैंड कर लिया उन्होंने दुबई के अंदर, इसी इकोनॉमिक सिचुएशन के अंदर।
हम्म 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 हम्म। लेकिन उसमें एक वो वो नहीं आती चीज़ कि यार उनको जो हिट मिला है बूम मिला है और आजकल जिस भी ब्रांड को अगर हिट चाहिए उसको थोड़ा बहुत बजट Influencer marketing में लगाना पड़ता है।
ये तो
Digital marketing से ट्रेंड थोड़ा हट गया।
देखें वो आप यही बात है ना, आप देखें आपने मुझे यहाँ पे क्यों बुलाया, क्योंकि कुछ लोग मुझे सुनने सुन के बाद वो कहेंगे यार यार ये बंदा अपने एक्सपीरियंस से आ रहा है तो बात कर रहा होगा।
हम्म। हम्म। हाँ सुनना हाँ बिल्कुल हाँ। सही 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 सही।
इसी तो यही गेम इन्फ्लुएंसर का होता है कि इन्फ्लुएंसर की एक ऑडियंस होती है जो उसको पसंद कर रही होती है।
हम्म। हम्म हम्म।
अब आप साइकोलॉजिकली एक बंदे को पसंद कर रहा हो, कोई ब्रांड इंडोर्स कर रहा है, हाँ, तो आप एटलीस्ट एक दफ़ा ट्राई कर लोगे, ठीक है।
हम्म। उसकी हर चीज़ फॉलो करोगे। हम्म।
या ब्रांड की आप सब कॉन्शियसली, अब मैं एक चलें, एक मैंने हमने ब्रांड लॉन्च करा, कब बेच रहे हैं हम, ठीक है, हमने ठीक है अच्छी सी ब्रांडिंग कर ली, अच्छा से ऐड बना दिया, हमने ऐड चला दिया।
हम्म हम्म। हम्म।
और मैं नहीं कह रहा हम ये करना चाहिए, मैं कहता हूँ क्रिस्टियानो रोनाल्डो से इंडोर्समेंट करा लिया आपने, तो आप कितना बड़ा ब्रांड बन गए, क्योंकि आप, आपको क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने इंडोर्स कर दिया।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो ब्रांड की इक्विटी, ब्रांड की का ट्रस्ट, ब्रांड की लॉयल्टी को आप वो एक बूस्ट देते हैं इन्फ्लुएंसर।
हम्म। हम्म हाँ सही।
Influencer marketing से आप कभी भी, ये एक और गलती है, लोग Influencer marketing करते इसलिए कि हमें आर ओ कितना चाहिए, हमने इसको चार लाख रुपए दिए हैं तो ये चार मिलियन का बिजनेस, इस तरीके से Influencer marketing कभी नहीं होती।
हम्म हम्म। हम्म। वो वर्ड ऑफ़ माउथ फैलाने के लिए कि आपका जो है वो हम्म, सही।
ब्रांड इक्विटी बिल्ड करने के लिए होती है बस, उसका रिटर्न सिर्फ और सिर्फ ब्रांड, ब्रांड इक्विटी है कि आप ब्रांड के, उससे अगर आपको आर ओ मिल जाए well and good.
ब्रांड ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। हम्म Well and good है। यार लेकिन ये जो लास्ट एक दो साल में डॉलर की वजह से ये जो digital marketing का एक्सपेंस बढ़ा है तो यार ये घर पे बैठ के हुए एक जो आम लड़की बैठ के उसको घर भी चलाना है उसको सारी चीज़ें चलनी है वो अपना एक छोटा सा बैठ के स्टार्टअप कर रही है कपड़ों का ज्वेलरी का किसी भी चीज़ का वो कैसे जो है वो ब्रांड बनाएगी जब उसके पास मार्केटिंग के बजट ही जो है वो फिफ्टी परसेंट नीचे आ गया ना पहले पाँच सौ रुपये था क्योंकि डेढ़ सौ रुपये इस पर था अब वो ढाई सौ पे आ गया क्योंकि डॉलर तीन सौ पे आ गया तो उसको वो किस तरीके से कंटिन्यू करेगी?
हम्म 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 हम्म। देखिए आप एक साइड पिक्चर की देख रहे हैं ना, तो वो सी पी एम्स को सी पी एम्स बोलते हैं, सी पी एम आपके ऊपर ऊपर जा रहे हैं, दूसरी तरीके से मार्केट का चंक भी तो बढ़ रहा है, ठीक है।
हाँ। हाँ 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 हाँ। बिल्कुल। हम्म
और तीसरी बात यह कि सिर्फ और सिर्फ पेड एडवर्टाइजमेंट ECommerce का पार्ट नहीं है, वो एक पार्ट है।
हम्म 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 हम्म
यही एक और सबसे बड़ी मिसकंसेप्शन है कि हम बोलते हैं ECommerce सीखना है, मार्केटिंग सीख लो, ECommerce आ जाएगा। ऐसा नहीं है, ECommerce का अलग पूरा सिस्टम ही डिफरेंट है। मैं आपको अभी एग्जांपल दूं, मेरे दो क्लाइंट्स ऐसे हैं जो उनकी सब कुछ ठीक कर दिया हमने, उनकी सेल ऊपर नहीं जा रही, उनका आर ओ एस जो है वो अटका हुआ, स्टिल स्टेगनेंट हुआ हुआ है।
हम्म हम्म।
तो हमने थोड़ा वर्किंग करी कि क्या प्रॉब्लम क्या है, तो हमें हमें समझ में आया कि जो यार उनकी जो कस्टमर सपोर्ट टीम है वही वहीं पे असल प्रॉब्लम आ गई।
क्या वजह है? हम्म हम्म। माठी है।
उसको सीधा करा, रोएस उठ के जो है वो टू फोर आ रहा था तो सिक्स आना शुरू हो गया, सिक्स आ रहा था तो एट आना शुरू हो गया।
हम्म। हम्म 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 हम्म।
तो ECommerce एक बिजनेस है, उसके अंदर आप प्रोडक्ट सही तरीके से प्रिक्योर कर रहे हैं, सही कॉस्टिंग में कर रहे हैं, आपने प्राइसिंग सही तरीके से सेट की हुई है।
हम्म। हम्म हम्म हम्म
सिर्फ मार्केटिंग नहीं है, मार्केटिंग एक पार्ट है, इसी तरीके से पेड मार्केटिंग भी एक पार्ट है। बहुत सारे तरीके हैं कि आप ऑर्गेनिकली अपना ब्रांड बिल्ड कर सकते हैं।
हम्म। कुछ अगर टिप्स दे दें कैसे?
आप आप कुछ भी ना करें, आप अपनी वीडियोस बना के टिकटॉक पर लगा दें।
हम्म, लेकिन वही वाली बात है ना टिकटॉक पे भी एल्गोरिथम जो है उसको रीड करना भी हर किसी एक आम लड़की के लिए तो या आम लड़के के लिए जो घर पे बैठ के सोलह सत्रह साल का लड़का काम कर रहा है उसके लिए तो पॉसिबल नहीं है।
इसमें मैं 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 कह रहा हूँ एल्गोरिथम समझने की ज़रूरत नहीं, मैंने तो कभी नहीं बोला, मैं तो बोला मैंने खुद की है, और मैं तो बोला मैंने तो पेड कोर्सेज ही और मैंने पता नहीं कितने सारे किए, मैंने तो कभी मना नहीं किया।
तो आप कहते हो कोर्सेज भी ना करें हम ऑनलाइन। हम्म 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 हम्म
मैंने हमेशा वो मैं आप उसको बात हूँ, पहले मैं आपकी बात कंप्लीट कर लूँ। उसको जो काम बंदा है ना, उसको समझ ही नहीं आना कहाँ से करना है, वो अभी सीख रहा चीज़ है, लेकिन उसको स्टार्ट भी करना है, स्टार्ट तो करना ज़रूरी है, ठीक है।
हम्म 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 हम्म
सबसे पहला काम वो ये करें कि बगैर एल्गोरिथम क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है, वीडियो बनाए पोस्ट करें बस।
हम्म हम्म डालना शुरू कर दे।
और डेली की दो वीडियोस आपने डालनी है अपने ब्रांड की, टिकटॉक पर ज़्यादा डालना क्योंकि वहाँ पे प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है कि आपकी वीडियो थोड़े से व्यूज़ आपको मिल जाएंगे।
हम्म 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 हाँ।
ये तो कर सकते हैं, इसमें तो पैसे नहीं लग रहे हैं ना, ठीक, कुछ तो करेंगे ना। व्हाट्सअप चैनल बना लें आप, तो व्हाट्सअप चैनल भी आ गया, ठीक है, उसको प्रमोट करें, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली को ट्राई आउट कराएं।
हम्म हम्म
हाँ वो अलग बात है कि फ्रेंड्स एंड फैमिली आपसे कभी शॉपिंग नहीं करेंगे, फीडबैक तो लेंगे, तो हाँ कुछ पहिया तो चलना शुरू होगा ना कि आपका चलो फ्री में दे दो उनको एक प्रोडक्ट, मुझे बताओ कि यार हम मैं प्रोडक्ट कैसा लगा, फीडबैक चाहिए, रिव्यूज़ तो आ जाएंगे तुम्हारे पास।
हम्म। <laughs> फ्री में मांग लेंगे। हाँ सही। हम्म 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 हम्म, हाँ।
तो पहिया चलाना ज़रूरी है, पैरेलल के अंदर चीज़ें सीखें। अब आए वो कोर्स वाली बात पर, मैंने हमेशा ये बोला है कि आप जब कोर्स ले रहे हो, असल में मैंने जो मेरा जो टॉपिक था वो थोड़ी सी वो क्लिप भी मेरा वायरल होता, वो टॉपिक ये था कि लोग बैश कर रहे हैं अलग अलग इंस्टीट्यूट के इदारों को, अलग अलग लोगों को, ये मंजन बेच रहा है, ये करा, यार तो लिया क्यों तुमने?
हम्म हम्म हम्म। हाँ। हाँ हाँ। हाँ। हम्म हाँ। हम्म।
वो अगर बेच पा रहा है तो तुम ले रहे हो तो वो बेच पा रहे हैं ना।
तो ये जो आजकल पब्लिक स्पीकर बने हुए हैं without any experience without any failure जो बैठ के भाषण दे देते हैं कि यार हम ये एंटरप्रेन्योर बन गए स्टार्टअप कर लो।
वो पब्लिक तो वो वो पब्लिक हाँ तो वो पब्लिक स्पीकर बने कैसे, उनको बुला क्यों रहे हैं?
लोगों ने हम्म।
मतलब आप आप एक इवेंट करा रहे हैं फॉर एग्जाम्पल,
यार मंजन बेचना भी तो एक आर्ट है ना वो आता है तो बस बेचना शुरू कर दिया उन्होंने।
तालियां कौन बजा रहा है?
आवाम बजा रही है।
सर सिखाने वाला
ये कि, ये कितना ज़रूरी है वैसे कि एक्सपीरियंस के बगैर आप अगर आपका फेलियर नहीं है यार आपका एक्सपीरियंस नहीं है।
नहीं बुलाना चाहिए, नहीं अच्छी बात नहीं है ये। नहीं, मैं अभी एक एक बड़ा इवेंट का नाम नहीं लेता मैं, लेकिन उसमें मैंने खुद देखा, एक मेरे बड़े अच्छे दोस्त हैं तो उनका भी मैं नाम नहीं ले रहा, वो बहुत कॉन्फ्लिक्ट हो जाएगा।
हाँ। हम्म। हम्म। हाँ हाँ।
तो आ, बड़ा ब्रांड चलाते हैं वो, उन्होंने आ, बोला उसामा मुझे बताओ कि मैं मुझे जा, जाना चाहिए या जाना चाहिए।
हाँ।
मैंने कहा यार तो आपकी कॉल होनी चाहिए। कह रहा नहीं मैं आज तक कभी ना दो तीन इवेंट्स किए, मुझे शौक नहीं है पब्लिक स्पीकिंग करने का।
हम्म। हाँ हाँ हाँ।
अब उन्होंने बुला रहे हैं, जिद कर रहे हैं।
हम्म।
मैंने उसका पैनल देखा, मैंने आपको नहीं जाना चाहिए।
हम्म।
तो पैनल के अंदर उनके पास एक एक साल का एक्सपीरियंस भी नहीं है। आप उनके साथ बैठेंगे, आप अच्छा मैं आपको अपना एक एक्सपीरियंस बताता हूँ।
हाँ।
अच्छा ये मैं ये नहीं कह रहा तकब्बुर के लेवल की नहीं बात नहीं कर रहा, मैं कह रहा हूँ आप अलग बात करेंगे, जो एक्सपीरियंस इन एक्सपीरियंस बंदा वो क्या बात करेगा, ठीक है।
हाँ हाँ हाँ। हाँ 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 हाँ। हाँ हाँ हाँ।
मैं आपको अपना एक चीज़ एक्सपीरियंस बताता हूँ।
हम्म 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 हम्म।
मैं एक इवेंट में गया, मैं मैं वहाँ पर स्पीकर था,
हाँ।
मैं ये भी नहीं बता रहा क्या बात, मैंने बोला भाई ये एयरबड्स खरीदने चाहिए, सबने तालियाँ बजाई, हाँ हाँ भाई सामने ओके बेहतरीन बात कर रहा है।
हम्म। हम्म हम्म। ओके कर दिया।
मैं स्टेज से उतरा, दूसरा बंदा आई एयरबड्स नहीं खरीदने चाहिए, सारी पब्लिक तालियाँ बजा रही।
हाँ।
<laughs> तो इसका कसूर किसका है, ठीक है, अवाम का ना।
आवाम का।
तो अब अब प्रॉब्लम यही है मेरा। अब आप कोई किसी का कोर्स ले रहे हैं, चाहे वो फ्री हो पेड हो, डजेंट मैटर, आपको अपने मैं तो कहता हूँ फ्री कोर्स अगर कोई करा रहा है तो वो बहुत बड़ा अल्लाह का वली है इस वक्त, ठीक है, वो सारे काम करके वो आपको फ्री चीज़ पढ़ा रहा है।
हम्म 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 हम्म। चलो यार मैं फ्री मार्केटिंग एक कर देता हूँ। टेलीमार्ट वालों ने एक बड़ी अच्छी स्कीम की है लास्ट कुछ एक महीने से वो फ्री बुक्स दे रहे हैं, डिजिटल बुक्स हैं और बड़ी बेहतरीन किस्म की डिजिटल बुक्स हैं।
नाइस,
उनका एक कोड है, कोई सौ से ऊपर बुक्स हैं जिसके अंदर अमेजोन मार्केटिंग है, आपका फेसबुक मार्केटिंग है, गूगल मार्केटिंग है।
वाह,
तो जाओ यूज़ करो यार, फ्री में फ्री है और बुक्स आप बैठ के जितनी अनलिमिटेड डाउनलोड है करो और उनका बैठ के यूज़ करो, कर सकते हैं।
वेरी नाइस। कोई नहीं करेगा क्योंकि फ्री है ना वो।
हाँ कोई नहीं करेगा ना।
मैं ये समझा रहा हूँ अभी लोगों की साइकोलॉजी है, करना चाहिए, मतलब मैं जाते ही करूँगा सबसे पहले ये चीज़।
हाँ साइकोलॉजी। हम्म
अब जो आप जिससे आप कोर्स ले रहे हैं ना, चाहे वो पेड हो चाहे वो फ्री हो, सबसे एक चीज़ जो इंपॉर्टेंट आपकी लग रही है वो है टाइम, ठीक है।
हम्म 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 हम्म
पैसे डजेंट मैटर, पैसे रिकवर हो जाते हैं कहीं ना कहीं।
हम्म हम्म
जो जिस बंदे से आप सीख रहे हैं उसकी प्रोफाइल खोलें ज़रा कि ये जो बात कर रहा है कि इसने खुद किया हुआ है, इसको खुद एक्सपीरियंस है या नहीं।
हम्म हम्म हाँ। यार इस पे एक बड़ी उस पे इवेंट का मैं भी नाम नहीं लेता हूँ, एक बहुत बड़ा एक ECommerce का प्लेटफॉर्म है, उसने अभी एक रिसेंटली ECommerce का इवेंट करवाया है एक दो महीने पहले, ठीक है ना।
ओके ठीक है।
उन्होंने जितने लोगों को बुलाया, जितने इन्फ्लुएंसर्स थे, उन्होंने कभी ज़िंदगी में ECommerce की कोई स्टार्टअप तक नहीं किया होगा, लेकिन वो बैठ के ECommerce के ऊपर बात कर रहे थे।
देखिए वो बुकिश हुए, मैं तो इसको इस तरीके से सबसे बेस्ट एग्जांपल है इसकी कि आप बैठें, आप एक बुक पढ़ें, अच्छा दस बुक्स पढ़ें, हाउ टू स्विम
हाँ। हाँ। हम्म
पढ़ लिया आपने, आपने दस दफ़ा पढ़ लिया, वो रट गया आप एक एक चैप्टर।
हम्म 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 हम्म
आप जब जब कूदेंगे ना स्विमिंग पूल के अंदर और जब नाक में पानी चढ़ेगा आपके, तो आपको समझ में आएगा कि आपको कुछ याद नहीं है आपने बुक में क्या पढ़ा है।
हाँ हाँ हम्म हम्म हम्म
अब आपके हाथ होंगे और आपके पैर होंगे कि आपको ऊपर लगे, ऊपर आप किस तरीके से लेकर आए।
हम्म
तो एक्सपीरियंस मैटर, जिस बंदे का एक्सपीरियंस नहीं है उसकी मैं समझ, अब हर बंदे को कहीं ना कहीं से स्टार्ट लेना है।
हम्म हम्म
अब मैं आ रहा हूँ ट्रेनर्स के ऊपर, स्पीकर्स के ऊपर, उनको खुद चाहिए कि भाई वेट, मैं नहीं कर रहा अभी।
हम्म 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 हम्म
आपने अभी शुरू में podcast की बात की, मैं आपको एक इंसाइट देता हूँ छोटी सी।
हम्म
मेरी छः महीने की podcast नहीं, मुझे बहुत सारे लोग मुझे बोल रहे थे podcast आने का, मैं खुद चुप हो गया था।
हम्म
पता है आपको क्यों?
हम्म हम्म हाँ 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 बिल्कुल।
ये मैं आपको अब बिल्कुल ऑनेस्ट बता रहा हूँ एक चीज़। मैं इसलिए हुआ क्योंकि उस वक्त मार्केट शेक हो रही थी, इकोनॉमी शेक हो रही थी, लोग Pakistan छोड़ छोड़ के जा रहे थे, समझ नहीं आ रहा था Pakistan बैंकरप्ट होगा या नहीं होगा, ठीक है।
हम्म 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 हम्म
मैंने बोला यार अब मैं हमेशा लोगों को बोलता हूँ ECommerce प्राइवेट लेबल करो, मैं podcast में जाऊँगा तो मुझसे इस पर सवाल होगा।
हम्म हम्म।
मैं लोगों को मिसगाइड नहीं करना चाहता क्योंकि मैं अभी खुद शेकी हूँ।
हम्म। हम्म।
तो मैंने छः महीने की कोई भी podcast की नहीं इसलिए, ठीक है?
हम्म।
जब मैं खुद कॉन्फिडेंट हुआ और छः महीने मैंने रिजल्ट्स देखे, मैंने कहा, यार डजेंट मैटर हम हम ऊपर जा रहे हैं ECommerce का, का जो मेरे क्लाइंट्स हैं, मेरा अपना खुद के भी ब्रांड्स हैं, हम ऊपर जा रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो उसका मतलब ये कि इससे फ़र्क नहीं पड़ रहा इकोनॉमी चलेगी। हाँ लग्जरी में शायद हिट हो, अगर आपका लग्जरी ब्रांड हिट हो जाए आपका, लेकिन आप बिकेगा।
हाँ। हम्म।
ECommerce मार्केट ग्रो होगी, चाहे शेकी हो लेकिन होगी ग्रो हो रही है, आहिस्ता आहिस्ता कर बढ़ा है, वो वो आईसीयू के अंदर नहीं, वो ऊपर चढ़े, लेकिन इवेंचुअली आपकी लाइन ऊपर जा रही है, ठीक है?
हम्म। शेकी हो लेकिन होगी। हम्म। हाँ। इवेंचुअली ऊपर जाएगी।
तो जब मैं कॉन्फिडेंट हुआ तो आपकी podcast में अभी चार podcast मैं पीछे रिकॉर्ड करके आया हूँ, ठीक है?
हम्म। अच्छा सही।
तो स्पीकर्स को, ट्रेनर्स को चाहिए कि जो हम सिखा रहे हैं, ये इतनी बड़ी लाइबिलिटी है ना शेर भाई, मैं आपको बताऊं, ये मुझे मुझे डर लगता है कि अल्लाह ताला सवाल करेगा इसके ऊपर आपसे कि आप जो लोगों को सिखा रहे हैं और आपको पता ही नहीं है वो गलत बात अगर हो और उससे किसी की ज़िंदगी ख़राब हो जाए, मिसगाइड का आप किसी को कर रहे हो तो तो पकड़ हो जाएगी आगे।
हम्म। हम्म हम्म। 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 मिसगाइड कर रहे हो आप हाँ।
सिर्फ इतना लोगों को समझना है।
हम्म।
मैंने वो अभी हम ऑफ डिस्कशन भी कर रहे थे, वो फालमा फजूरा तक वो आपको पता आप चीज़ गलत कर रहे हो, आपको नहीं आती, आप आया मैं शाया कर रहा हूँ, क्योंकि आपको सिर्फ और सिर्फ व्यूज़ चाहिए, आपको लोगों की तालियाँ चाहिए, तो आपको पता होगा मैं कर रहा हूँ, मुझे आता ही नहीं है पीछे।
हाँ हम्म। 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 हम्म।
एक ने सवाल कर लिया, सिर्फ आपको आप जवाब इसलिए दे रहे हो ताकि मैं बता सकूँ, मैं जवाब दे सकता हूँ, आपको कुछ नहीं पता।
हाँ। अपना मंजन बेचने के लिए।
तो मिसगाइड नहीं करना चाहिए, ट्रेनर्स को ये सोचना चाहिए।
तो यार ये जो अपने हमने रिसेंट ट्रेंड देखा Dropshipping के बड़े बड़े इंस्टीट्यूट खुले इंक्यूबेशन सेंटर खुले लाखों कमाए और ये वो सारी चीज़ें अब वो हवा में थी अब वो गायब हो गई तो वो क्या था? मतलब लोग जो इतने पीछे अब उसके बच्चे उन्होंने पढ़ाई छोड़ दी पागलों की तरह उनके पीछे पड़ गए।
देखें, हर चीज़ जो डिमांड होती है ना, तो सप्लाई भी तभी क्रिएट होती है, ठीक है?
हम्म। हम्म।
ये इकोनॉमिक्स का बेसिक रूल है।
हम्म हम्म हम्म।
जिस चीज़ की डिमांड नहीं होगी कभी भी उसको चीज़ का बिजनेस खुलेगा ही नहीं, ठीक है?
हम्म।
तो अब जब डिमांड थी, लोग सीखना चाह रहे थे, तो ये इंस्टीट्यूट्स खुले, तभी इन इंस्टीट्यूट
हम्म। हम्म। लेकिन डिमांड फेक नहीं क्रिएट की गई।
अब वो फेक हो या जेन्युइन हो, क्रिएट तो लोगों से हुई ना, हमें सीखना है।
हम्म। हम्म हम्म।
तो मैं हमेशा लोगों को एजुकेट कर रहा हूँ। मुझे देखें ट्रेनर्स को जो जो फ्रॉड कर रहा है, जो मिसगाइड कर रहा है, उसको आप कितने समझा लेंगे ना, वो नहीं समझेगा।
हम्म। हम्म नहीं समझेगा।
तो मैं हमेशा अपने जो मेरी कम्युनिटी है, जो जो मुझे सुन रहे हैं, मैं उनको हमेशा यही एजुकेट कर रहा हूँ।
लोगों को समझना। हम्म।
मेरी भी नहीं सुने आप, मैं मेरी एक बात सुने और मुझसे सवाल करें, ये बात क्यों की आपने, ठीक है, इसकी इसका रीज़न क्या है, आप उसको सर्च करें, आप दो लोगों से वेरीफाई करवाएं, जो समझ आता है वो माने।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये नहीं कि उसामा भाई बोल रहे हैं ECommerce प्राइवेट लेवल के मार्केट के अंदर पोटेंशियल है तो हाँ होगा, तो ये आपने ब्लाइंडली किसी को फॉलो नहीं करना।
हम्म।
तो हमेशा जब भी फेक डिमांड हो या कुछ भी हो, डिमांड जनरेट आपसे ही हो रही है, आप ही कर रहे हैं डिमांड जनरेट, आप उस सिस्टम का पार्ट हैं और आपकी कंट्रीब्यूशन है इस, इस उन सारी कंपनीज की ग्रोथ के ऊपर।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हमें अगर समझना चाहिए कि हम कहाँ जा रहे हैं, हम किन ट्रेनर्स के पास जा रहे हैं, हमें क्या ख्वाब दिखाए जा रहे हैं।
हम्म।
तो मैं तो देखिए सीधी बात है, मुझे अगर कोई बंदा बोले यार तुम एक महीने के अंदर मिलियनर बन जाओगे, इसकी पॉसिबिलिटी आपको पता है कितनी कम है।
हम्म।
मैं उसी वक्त बोलूँगा तो बेवकूफ़ी की बात कर रहा है भाई, मैं नहीं कर सकता ये।
हम्म।
और मुझसे आगे कोई बात करेगा, मैंने तो एक चीज़, मैं दुबई बहुत दफ़ा गया हूँ, मैंने जो, अच्छा मैं उनकी बात कर रहा हूँ जो Pakistan के अंदर, पाकिस्तानी ज़रूर है लेकिन born and raise in Dubai हैं, उनसे आप बोलो ना यार एक साल में देखो इतना बचेगा आपको, वो आपकी सुनेंगे भी नहीं, ये मेरा एक्सपीरियंस है।
हम्म हम्म। हाँ। हम्म। हम्म।
उनसे बोलो ना यार आप एक साल आप मार खाएंगे लेकिन आप दूसरे तीसरे साल, आप पाँच साल में जाके कुछ ना कुछ बन जाएंगे, वो आपकी बात सुन लेंगे।
वो इसलिए भी है ना कि वो जो आप बात कर रहे हो कि यार एक साल के अंदर आप इतना कमा लोगे, अगर वो चलो लेट से कमा भी लिया तो उसकी वो एक जो कहते हैं ना बरकरार नहीं रह सकता ना।
हम्म।
वो जो एक आस्ते आस्ते बंदा स्टेप बाय स्टेप जब आगे चल रहा होता है, जब बिजनेस ग्रो कर रहा होता है, तो वो एक एक चीज़ रियल में जब आए ऑर्गेनिक आए, उसकी बात अलग होती है। एक आप जो है वो फॉलोअर्स वही वाली कहानी, आपने फॉलोअर्स ले लिए बॉट के ऊपर और फिर उसके बाद इंस्टाग्राम को पकड़ हुई और आपके सारे फॉलोअर्स एक मिनट में गायब हो गए, तो वो एक रियल और उसका भी फ़र्क होता है ना।
राइट जी ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा ही है।
हम्म सही। यार इसका आपका जो है वो Dropshipping के बारे में बड़ा एक स्ट्रॉन्ग स्ट्रेंथ रहा है कि यार आपने ECommerce अपनी जो लोकल है उस पर पहले काम कर लो, उसके बाद जो है वो Dropshipping भी है, अच्छी इंडस्ट्री है, काम वाम चलता है, लेकिन अपनी लोकल इंडस्ट्री पे बहुत ज़्यादा काम है, पहले वो कर लो।
हम्म।
तो Dropshipping को अगर उसको देखें तो उसके बारे में क्या ख्याल है?
हम्म। देखें अब अब देखें ये ये भी ज़रूरी है समझना कि इस वक्त मार्केट कहाँ है और इस वक्त सबसे इजी स्टेप्स क्या हैं लेने के लिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
आज भी Dropshipping आप स्टार्ट कर सकते हैं, मैंने भी ऐसे ही किया था, लेकिन ज़रूरी नहीं अगर मैंने पाँच साल कोई फाइव ईयर्स अगो अगर मैंने कोई चीज़ की थी तो वो आज भी रेलेवेंट हो।
हम्म। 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 हाँ।
तो अब ये देखना चाहिए कि Dropshipping की मार्केट इस वक्त सही है, मुझे करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए।
हम्म। हम्म हम्म।
तो अगेन वो मैंने अभी जो आपसे बात की कि मेरे जो एक उस्ताद थे उन्होंने मुझे बताएंगे आपके पास दो रास्ते हैं, शॉर्ट टर्म फ़ायदा, लॉन्ग टर्म नुकसान, या लॉन्ग जो है शॉर्ट टर्म नुकसान और लॉन्ग टर्म फ़ायदा।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
तो आपने क्या चूज़ करना है, लॉन्ग टर्म का फ़ायदा या लॉन्ग टर्म का नुकसान?
हम्म लॉन्ग टर्म फ़ायदा। हम्म। हम्म।
तो Dropshipping यही चीज़ है, शॉर्ट टर्म में थोड़ा सा बूस्ट मिल जाएगा, जिनके पास इन्वेस्टमेंट कम है उनको करना चाहिए इससे स्टार्ट।
हम्म। हाँ। हम्म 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 हम्म।
मैं तो कह रहा हूँ Dropshipping छोड़ो, व्हाट्सअप चैनल खोल के स्टार्ट करो, मार्केटिंग भी ना करो आप, Dropshipping in WhatsApp channel, ठीक है, स्टार्ट तो करें, स्टार्ट तो कहीं से भी करना है, लेकिन अगर आपके पास पैसे हैं, आप अफोर्ड कर सकते हैं, तो आपको स्टार्ट फिर Dropshipping से नहीं करना चाहिए, ये उनको करना चाहिए इनके बजट्स कम है, जिनके पास बजट्स हैं वो कर सकते हैं, ओवरसी करते हैं कि यार ठीक है हम शॉर्ट टर्म थोड़ा सा अपना कड़वा घूट पी लेंगे, लॉन्ग टर्म बना लेते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म, हाँ। हाँ हाँ। हम्म। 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 हाँ। हम्म हम्म
उनको करना चाहिए, उनको आज Dropshipping से स्टार्ट नहीं करना चाहिए, उनको ब्रांड के ऊपर स्टार्ट करना चाहिए डे वन।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो पैसे लगाएं आज, आप दस फॉर एग्जांपल दस करोड़ रुपए आपके पास, आप बोले आप दस करोड़ को पाँच करोड़ में लॉन्च करते हैं, ठीक है, तो होगा क्या, पाँच करोड़ आपने बचा लिए, आप मतलब पाँच करोड़ का मुझे एक साल का ऑन रन में मिल जाएगा।
हम्म हम्म हम्म। हाँ हाँ। हम्म।
हो ये रहा है कि भाई आप जो आपने फिजिबिलिटी दस करोड़ की बनाई थी, जिन लोगों को आप कम्पीट करने के लिए जा रहे थे वो दस करोड़ में ही होना था, अब आपके पाँच करोड़ ज़ाया होंगे।
हाँ हाँ। हम्म हम्म। अच्छा। हम्म बिल्कुल।
तो सेविंग अगर आपके पास है, नहीं है तो कहीं ना कहीं से भी आप शुरू करते हैं, आप लोगों को बेचें।
हम्म हम्म।
यार हमने जो है ना, मैंने भाई मेरा बैठा है, हम दोनों ने बाइक पे जा जाके मेरी चाची की दोस्त हैं उनके घर के अंदर हमने जो है ना वो लड़कियों के हमारे पास ड्रेसेस होते थे, हम लोग दिखाएँ, इतने बड़े बड़े थैले लेके गए, दस सामने रख दिए, आपको जो पसंद आ रहा है ले लो।
हम्म। हम्म हाँ। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
इस तरह मैंने स्टार्ट किया, क्योंकि मुझे पता नहीं था कैसे स्टार्ट करना है। तो स्टार्ट करना ज़रूरी है आपको।
हम्म। कस्टमर की बेस बनाना ज़रूरी होती है ना, आप ऐसे ट्रस्ट गेन करते हो।
एग्जैक्टली, हाँ।
यार चलो आपने बहुत बोल दिया, ये कर लेते हैं, एक स्टडी कर लें।
जी।
तीन चीज़ें हैं, digital marketing हो गया, उसके अंदर हमने ECommerce देख लिया, उस पर हमने फिर ब्रांडिंग की बात कर ली, ठीक है ना, ये तीन चीज़ें हैं।
हम्म।
एक केस स्टडी आपको मैं देता हूँ, एक लड़की है जिसको अपने घर से बैठ के काम शुरू करना है, वो अपना घर भी संभालेगी, वो अपना ये काम भी छोटा मोटा हालात की वजह से कर रही है, उसके पास सिर्फ एक लाख रुपए है, ठीक है ना।
हम्म। हम्म। ठीक है। ओके।
कैसे वो अपनी ब्रांडिंग भी करेगी, कैसे वो अपनी मार्केटिंग भी करेगी, ब्रांड बिल्ड करना उसको बता दें कि एक लाख में कैसे ब्रांड बिल्ड करे।
सबसे पहली चीज़ तो ये कि उसको टाइम निकालना ज़रूरी है कि अगर कोई बिज़नेस करना तो एक चीज़ जिस तरीके से वो अगर घर के काम की बात किया, अगर वो बर्तन धो रही है, खाना पका रही है तो उसका एक डेडिकेटेड टाइम है।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
उसी तरीके से आपने एक घंटा निकालना है, दो घंटे निकालना है लाजमी हर दिन, ठीक है।
निकाल दिया। हम्म सही।
और आपका आपका कोई संडे ऑफ नहीं है क्योंकि आप स्टार्ट करना है।
हम्म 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 हम्म
पहली चीज़ तो टाइम निकालना। अब आपके पास दो चीज़ें हैं जो आपने पैरेलल करनी है।
हम्म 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 हम्म
एक है स्टार्ट करना, उसके बहुत सारे तरीके हो सकते हैं। मैं तो कह रहा हूँ एक लाख रुपए लगाने की ज़रूरत ही नहीं है। आप बनाएं WhatsApp group, WhatsApp channel, Facebook group, आप फेसबुक जो है कुछ ग्रुप्स होते हैं उसको ज्वाइन करें, देखें लोग क्या कर रहे हैं।
हम्म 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 हम्म
इन पैरेलल आप अपनी रिसर्च की पूरी लिस्ट बना के रखें कि मुझे क्या क्या चीज़ें सीखनी है।
सही है। हम्म हम्म हम्म
सबसे पहली चीज़ आएगी आपकी क्या मैं बेचूँ, उसकी लिस्ट बनाएं।
हम्म
फिर आप बनाएं कि अब क्या, चलो मैंने ठीक है निकाल लिया, अब क्या होगा, वेबसाइट बनानी है।
हम्म हम्म
नेक्स्ट या मार्केटिंग सीखनी है, उसमें मार्केटिंग के अंदर कितने चैनल्स हैं, मैंने टिकटॉक सीखनी है, मैंने फेसबुक सीखनी है, मैंने गूगल सीखनी है, ठीक है।
हम्म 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 हम्म
अब लिस्ट बन जाएगी आपके पास, आप सारे काम एक साथ नहीं कर सकते। तो आप चेक करें सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी के ऊपर क्या चीज़ है जो मुझे करनी है, प्रोडक्ट, ठीक है।
हम्म हम्म सही है।
अब आप ये देखें प्रोडक्ट कैसे ढूंढते हैं, वीडियोस देखें लोगों की, प्रोडक्ट कैसे ढूंढा जाए।
हम्म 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 हम्म
आप दराज पे जाएं, एक तरीका आपके पास दराज से आपको आइडियाज़ मिल जाएंगे।
हम्म
प्रोडक्ट के हमेशा आइडियाज़ मिलेंगे, कोई नहीं बता सक-, बता सकता कि कोई एक ब्लू प्रिंट है आपके पास ये प्रोडक्ट ढूंढने का।
हम्म हम्म
प्रोडक्ट पे आप हर जगह अली बाबा जाएंगे, अच्छा भाई चाइना में क्या हो रहा है, मैं क्या कर सकती हूँ।
हम्म हम्म
अब वो हैंडमेड में कैटेगरी के अंदर पहले एक नीश सेलेक्ट करें, एक कैटेगरी सेलेक्ट करें कि इस वक्त, और कपड़ों में ना जाएं, दूसरों को देखना छोड़ दें, ये देखें।
हम्म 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 हाँ कपड़े बहुत हो गए।
हाँ अभी देखें कि ये कैटेगरी है कि हैंडमेड के ऊपर भाई लोग जो है वो शॉपिंग करने के लिए आ गए हैं, लोग कर रहे हैं शॉपिंग, और दराज पे भी नज़र आ रहे हैं और अली बाबा भी नज़र आ रहे हैं।
हम्म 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 हम्म
तो क्या मैं ये कर सकती हूँ
ये सर्विस और प्रोडक्ट दोनों के लिए है। जैसे मतलब एक खाना पका के अपना दे रही है तो वो भी एक प्रोडक्ट पे आ गया और सर्विस उस पर।
दोनों के लिए? हाँ अब अब खाना पका रही है ना तो वो बर्गर बिक रहा है क्या, बर्गर सब बेच रहे हैं, तो मैं बर्गर नहीं बेचती, मैं कोई ऐसी चीज़ बेचती हूँ जो कि लोग नहीं बेच रहे हैं।
हम्म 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 नहीं। हम्म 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 हाँ बिल्कुल।
आपने देखा होगा अभी खाओ से बड़े इन ट्रेंडिंग में आ गए, ठीक है ना। तो किसी ने तो स्टार्ट किया होगा ना इसको, तो वो रेलेवेंसी ढूंढना, लोगों से बात करें, प्रोडक्ट ऐसे ही मिलेगा, कोई ब्लूप्रिंट नहीं है इसका, प्रोडक्ट निकल जाएगा आपका।
हाँ। हम्म सही है। ठीक समझ गया। हम्म हम्म
फिर आप व्हाट्सएप चैनल बताएं, लोगों को भेजें, टेस्ट कराएं, प्रोडक्ट डेवलपमेंट के ऊपर जो लाख रुपए ना प्रोडक्ट डेवलपमेंट पर लगा था,
हम्म हम्म सही है।
सारे।
और ब्रांडिंग और मार्केटिंग कैसे होगी?
प्रोडक्ट अच्छा ब्रांडिंग इसी में होगी ना।
उसमें प्रिंटिंग कॉस्ट भी हो गई उसमें।
सब सब चीज़ें आप प्रोडक्ट पे करें पैकेजिंग पे ज़्यादा पैसे ना लगाएँ बेसिक सी पैकेजिंग होनी चाहिए।
हम्म हम्म। हम्म।
क्योंकि अभी आप अपने बिल्कुल इमीडिएट जो है वो सर्कल को बेचने की कोशिश करेंगे, ठीक है?
हाँ। हम्म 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 हम्म
उनको बेचें, उनसे बोले मुझे फीडबैक दो, और आपको फीडबैक्स देंगे। और फैमिली वाले तो आपको हमेशा नेगेटिव फीडबैक देंगे और ये बहुत पॉजिटिव चीज़ है आपके लिए।
हम्म। हम्म।
आप उनको लिस्ट डाउन करें कि अब मैंने क्या क्या इसमें चीज़ों में बेहतरी करनी है।
हम्म हम्म
प्रोडक्ट के ऊपर ध्यान में देने के लिए इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि अगर प्रोडक्ट अच्छा होगा आपका तो आपको रिपीट ऑर्डर्स मिलना शुरू हो जाएँगे, साइकिल चलना शुरू हो जाएगी आपकी, ठीक है ना?
हम्म हम्म हाँ ये चीज़ है बिल्कुल।
और डिमांड भी होनी ज़रूरी है इन पैरेलल, तो आपका एक पहिया स्टार्ट हो जाएगा, धक्का गाड़ी हो जाएगी आपकी एक लाख रुपए के अंदर।
हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म
पेड मार्केटिंग के ऊपर आप पैसे जला के टाइम ज़ाया करेंगे, ये शॉर्टकट है।
हम्म
एक लाख रुपए कुछ नहीं है, क्योंकि आपने पचास हज़ार रुपये की तो इन्वेंट्री ले लेनी है, आपके पास रह गए पचास हज़ार रुपये, कितनी मार्केटिंग कर लेंगे आप पचास हज़ार रुपये की?
हाँ। हम्म हम्म
तो ये शॉर्ट टर्म फ़ायदा, लॉन्ग टर्म नुकसान। प्रोडक्ट डेवलपमेंट करें और फिर आप पैसे कुछ अगर एक्स्ट्रा ऑफ सेव करती रहती हैं, पाँच हज़ार महीना, दस हज़ार महीना, ये लगाएं पैसे सीखने के बाद पेड मार्केटिंग।
हम्म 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 और पेड मार्केटिंग के लिए बेस्ट सिस्टम कौन सा है? फेसबुक इंस्टाग्राम टिकटॉक Facebook
फेसबुक, क्योंकि फेसबुक के ऊपर टिकटॉक पे एक, अब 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 हम चार लोग बैठे हैं इस वक्त इस कमरे के अंदर, अब मैं बोलूँ कितने लोगों के पास टिकटॉक है?
हम्म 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 हम्म, सबके पास ही होगा मेरे ख्याल से।
नहीं है, नहीं है, ठीक है, नहीं है, ओके।
है? नहीं है।
स्नैपचैट कितने के पास है? एक, एक बंदे के पास है, वो उनके पास है ना, है ना स्नैपचैट, ठीक है।
स्नैपचैट भी नहीं है। अच्छा है। सही सही सही। हाँ।
स्नैपचैट आ गई, दो बंदों के पास टिकटॉक है, मेरे पास भी टिकटॉक है, आपके पास भी टिकटॉक है, तीन लोगों के पास टिकटॉक है, एक, एक के पास टिकटॉक नहीं, आपके पास टिकटॉक नहीं, तो दो लोगों के पास टिकटॉक है, एक लोग के पास स्नैपचैट है।
हाँ। हाँ। हाँ है। हम्म हम्म।
फेसबुक कितने लोगों के पास है?
सबके पास है।
गॉट योर आंसर.
हम्म
तो फेसबुक के ऊपर एक मल्टी मिलियन डॉलर कंपनी का सीईओ भी मौजूद है और एक गांव में देहात में बैठा हुआ झोपड़ी के अंदर जो बैठा हुआ वो भी मौजूद है।
हाँ। वो बंदा भी है।
तो start is best platform to start with is Facebook.
हम्म।
और फेसबुक के जो एल्गोरिदम है वो आपको रियल टाइम के अंदर ट्रिगर कर रहे होते हैं कि इस बंदे की डिमांड क्या है।
आसान है फेसबुक मार्केटिंग सीखना।
बहुत आसान है, हलवा, मतलब इतना आसान है कि आप अगर मैं, मेरी बेटी तीन साल की हो, पाँच साल की अगर हो जाए और उसको थोड़ी बहुत ग्रिप आ जाए चीज़ों पे, मैं उसको तीन हफ्ते में सिखा दूंगा, हंड्रेड परसेंट ऑनलाइन।
हम्म। ऑनलाइन सारा।
इतनी आसान है फेसबुक मार्केटिंग आज।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
चार साल पहले आपको एफिनिटी स्कोर देखना पड़ता था, ऑडियंस की रेलेवेंसी देखनी पड़ती थी, कौन से पेज रेलेवेंट है देखने पड़ते थे, और एफिनिटी स्कोर इतने आराम से नहीं निकलता था आपका।
हाँ हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म। तो ये जो एल्गोरिथम वगैरह चेंज होते रहते हैं उसका ट्रेंड है।
हाँ, अब फेसबुक आसान कर रहा है।
हम्म।
पहले फेसबुक की टारगेट ऑडियंस थी बड़ी कंपनीज, अब उसकी टारगेट ऑडियंस बड़ी कंपनी नहीं, क्योंकि उनको करनी ही करनी है मार्केटिंग।
हम्म। हम्म। अब वो तो करेंगे ही और अब छोटे में आ गया।
वो आ गए, वो नहीं करेंगे अपना नुकसान करेंगे। पहले फेसबुक को नीड थी, अब फेसबुक स्मॉल बिजनेस के ऊपर आ रहा है, तो एल्गोरिथम आसान कर दिया उसने, उसने पूरा प्रोसेस आसान कर दिया अपना, ठीक है।
मार हम्म। हम्म। हम्म हम्म
तो पहले आपको ऑडियंस सिर्फ टारगेट करने के लिए तीन तीन चार चार छः छः घंटे की रिसर्च करनी पड़ती थी कि मैं रेलेवेंट ऑडियंस टारगेट ना कर दूं।
हम्म हम्म
सवाल ही खत्म हो गया आज वो। आप टारगेटिंग करें ही नहीं, वो ब्रॉड चला दें, फेसबुक करेगा आपके लिए।
हम्म।
मैंने इसके ऊपर पूरी वीडियो बनाई हुई है जो नईम सिकंदर की मेरी वायरल भी हुई थी वो वीडियो।
हाँ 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 हाँ।
तो आप और सीखने का बेहतरीन प्लेटफॉर्म क्या है? Facebook blueprint free, फेसबुक ने खुद बनाया है और फेसबुक उसको हर छः महीने बाद, तीन महीने बाद, साल के बाद अपडेट करती है।
हम्म। बिल्कुल फ्री है।
हंड्रेड परसेंट फ्री एक फेसबुक आईडी चाहिए आपके लिए, आपको उसके लिए।
हम्म। हम्म।
तो अब वो लोग क्यों नहीं सीखते?
सीखना नहीं चाहते।
क्योंकि वो फ्री है।
फ्री है अच्छा अच्छा अच्छा।
हाँ ये बस।
पैसे लगेंगे तो फिर लेंगे। हाँ।
फ्री में क्यों सीखूं? क्योंकि फ्री में अच्छा एक तो ये नहीं है, एक तो साइकोलॉजी एक डिफरेंट है कि पैसे, कुछ लोग पैसा, बगैर पैसे देके सब कुछ करना चाहते हैं, ठीक है?
हम्म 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 हम्म
उनकी साइकोलॉजी है कि अब मेरे पैसे नहीं लगे हुए ना तो मैं आराम से करूँगा।
हम्म
है तो ये फ्री लेकिन अगर मैंने किसी को पैसे दे दिए तो उसका टेन्योर होगा, तीन महीने में ख़त्म हो जाएगा भाई ये।
हम्म हम्म हम्म
तो फिर वो कुछ जब उसका दाव पे लगा हुआ होता है ना तो वो सीरियसनेस शो करता है उसके अंदर आने के लिए। तो मैं कहता हूँ पेड अगर हो जाएगा, अगर किसी ने अल्लाह ना करे फेसबुक ने पेड कर दिया तो फिर वो सारे बंदे रो रहे यार काश हम फ्री में कर लेते।
हम्म हम्म तो फिर क्या?
तो अभी मौजूद है, अभी कर लें।
और इसको चेंज करते रहें स्टडी करते रहें और थोड़े दिन बाद ट्रेंड वगैरह।
मैं आज भी सर मुझे आठ नौ साल हो गए फेसबुक मार्केटिंग गूगल मार्केट सब करते हुए।
हम्म हम्म।
मैं आज मेरे कैलेंडर के अंदर हर छः महीने के बाद तीन दिन लॉक होते हैं मेरे। No meetings no podcast no team meetings no internal meeting no client meeting no travelling तीन दिन मैंने Facebook Blueprint Google Garage TikTok academy ये देखनी है गो थ्रू करनी है, क्या चेंजेस आ रही हैं, क्या चेंजेस हुई हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं आज भी करता हूँ और ये करता रहूँगा और ये हर बंदे को करना चाहिए।
हम्म। ऐसा ही है समझ गया।
लर्निंग स्टॉप नहीं होती आपकी। मैं आपको एक और और देखें, एक लर्निंग की जब बात आई गई तो मैं आपको बड़ी एक ज़बरदस्त चीज़ बताऊँ। मैं कल मेरे दिमाग में आई थी तो मैंने कहा था कभी किसी में डिस्कस करूँगा।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म।
हम लर्निंग जो है ना, हम कहते हैं यार कितना बड़ा बंदा होगा उससे हम सीखेंगे। वेयर एज आपके पास जो अराउंडिंग के अंदर भी आपको चीज़ें सिखा रही होती हैं तो लर्निंग कभी रुकनी नहीं चाहिए।
हाँ हाँ हाँ।
मैं आपको एक चीज़ बहुत अमेजिंग एग्जाम्पल देता हूँ।
हम्म हम्म।
मेरी बेटी तीन साल की है।
हम्म।
अब मैंने उसको स्कूल में नहीं डाला क्योंकि मैं एजुकेशन सिस्टम पे मुझे नहीं ट्रस्ट अनफॉर्चुनेटली ठीक है?
हम्म हम्म हाँ सही।
हम होम स्कूलिंग करते हैं उसकी। तो उसकी टीचर जो है वो अमेरिकन है, ठीक है?
अच्छा अच्छा अच्छा। ओके।
अब वो पोएम्स भी जो है वो इंग्लिश में लिखती है, अब वो टीचर से भी इंटरेक्ट कर रही होती है तो वो इंग्लिश उसकी फ्लुएंसी भी अच्छी है, बात भी इंग्लिश में करती है और वो बिलावल भुट्टो उर्दू बोलने में, ठीक है?
हम्म। हाँ। हम्म हम्म। बात भी कर।
उसका एक्सेंट ऐसा है, <laughs> ठीक है?
अच्छा। सही।
तो अब वो इंग्लिश बोलती है, उसकी टीचर इंग्लिश है, वो सब कुछ इंग्लिश में देख रही है तो मैंने बोला आयत मुझे पोएम सुना है।
हाँ हाँ। सही। हाँ हाँ।
तो उसने पता है क्या बोला? बाबा it's not poem it's poem मैंने कहा ये ये नहीं नहीं बेटा इट्स पोएम क्योंकि मैंने तो मुझे मेरी इंग्लिश बहुत बेकार है, मैं फ्लुएंट फ्लुएंट नहीं हूँ इंग्लिश के अंदर, ठीक है?
हम्म हम्म। हाँ हाँ। हाँ हाँ। हाँ पोएम पढ़ी है। हाँ। सही है।
मैंने गूगल किया,
हाँ हाँ।
ये तो वाकई पोम होता है। भाई तीस साल का हूँ मैं,
अब पता लगा है। <laughs> वही पता लग रहा है।
ठीक है? तो लर्निंग जो है ना आपकी चलती रहती है कि यार अच्छा जो आगे से इंसाइट मिली आप वो भी वेरीफाई करो।
हाँ हाँ बिल
व्हाट इसमें बोलता है नहीं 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 पोएम ही होता है।
हम्म हाँ हमारे यहाँ बड़ा है ना कि दूसरे की सुननी नहीं है यार मैंने जो पता है वही है।
तो थोड़ा सा रिसर्च हाँ तो आप आप लर्निंग जो है ना तीन साल की बेटी से भी सीखेंगे अपनी अपने इंटर्नी से भी सीखेंगे अपने जूनियर कुलिग से भी सीखेंगे और अपने इंडस्ट्री एक्सपर्ट्स को भी सुनेंगे तब होगी लर्निंग आपकी और एक्सपीरियंस साथ।
हम्म। हाँ बिल्कुल। हम्म। यार digital marketing का कोई अल्टरनेटिव है? लेट्स से मैं एग्जांपल देता हूँ कि अगर मैं कहूँ कि यार मैं जो है ना किसी बड़े इन्फ्लुएंसर को हायर करता हूँ उसको मैंने जो है वो दो तीन महीने के लिए जो है वो दे दिए मैंने लेट से हर महीने डेढ़ दो लाख रुपए दे दिए और कुछ तीन चार लाख का बजट बन गया मेरा इस तरीके से दो ढाई महीने का।
हम्म। हम्म।
और वो बैठ के स्टोरीज भी लगा रहा है उसके नाम पे मुझे ऑर्डर भी आना शुरू हो गया। ये सस्टेनेबल है यानी कि कुछ अर्से बाद तक ये चलता रहेगा या ढाई महीने बाद जैसे मैंने मार्केटिंग रोकी और उसके बाद या ब्रांड का नाम बन जाएगा तो वो मुझे ऑर्डर्स आते रहेंगे?
यार आप आपने भी बात की है अल्टरनेटिव तो हर चीज़ का अल्टरनेटिव नहीं होता। हर चीज़ का अल्टरनेटिव देखना ज़रूरी नहीं है ठीक है?
हम्म। हम्म।
एक चीज़ आ गई आगे की आगे देखी जाएगी अभी क्या चीज़ है।
हम्म।
और दूसरी बात जो आपने जितनी बातें की वो सब digital marketing में आती हैं।
हम्म।
<laughs> तो हम जो है वो कंफ्यूज करते हैं तीन चीज़ों को एक साथ।
हाँ। हम्म। हम्म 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 हम्म।
एडवर्टीजमेंट पेड एड्स कह लें उसको एडवर्टीजमेंट्स क्या कहते हैं परफॉर्मेंस मार्केटिंग और digital marketing.
सही है हाँ। हम्म हम्म।
हम समझते हैं सारी चीज़ें एक हैं।
हम्म।
Digital marketing marketing का एक अम्ब्रेला अम्ब्रेला में से एक पार्ट है।
हम्म हम्म
digital marketing के अंदर बहुत सारी चीज़ें आती हैं एसईओ भी आती है पीपीसी भी आती है सोशल मीडिया भी आती है influencer marketing सब चीज़ें आती हैं।
हम्म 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 सही।
Everything you are every everything you are doing on the internet is digital.
doing
अगर वो मार्केटिंग है तो डिजिटल है, चाहे वो ऐसी हो, चाहे वो इन्फ्लुएंसर हो, चाहे वो कुछ भी हो, ये digital marketing ही है, उसका पार्ट है।
हम्म। डिजिटल है। हम्म digital marketing ही है। हाँ।
इसको अलग से समझने की ज़रूरत है कि एडवर्टाइजमेंट क्या होते हैं, क्यों करने चाहिए, आपके इन्फ्लुएंसर क्या हैं, क्यों करने चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
जैसे मैंने अभी आपको बताया कि influencer marketing आपके आरओआई जनरेशन के लिए नहीं होते, ब्रांड की इक्विटी बूस्ट करने के लिए होते हैं, जो इवेंचुअली आपका आरओएस इंक्रीज कर देंगे, ठीक है।
हम्म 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 और बिल्कुल।
और इसी तरीके से ईमेल मार्केटिंग भी इसी का पार्ट है।
हम्म।
तो ईमेल मार्केटिंग मैंने कब करनी है, इन्फ्लुएंसर मैंने कब करनी है, इसको पूरा समझने की ज़रूरत है कि हर चीज़ digital marketing, ये हर चीज़ एक नहीं है, ये सारी चीज़ें digital marketing के अम्ब्रेला के अंदर आती हैं।
हम्म। हम्म। हम्म, सही है। अच्छा ये अमेज़ोन Pakistan में नहीं है इसका नुकसान हो रहा है या अगर ये ना भी आए तो भी खैर है अगर आ जाए तो बहुत अच्छा हो जाएगा?
देखिए फ़ायदा तो होगा हंड्रेड परसेंट, इतने बड़ा जाइंट है, आना चाहिए।
हम्म
एक तो मुल्क के लिए भी अच्छी बात है और एक ये कि हमें भी अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी कि करने की जो है।
हम्म। हम्म।
लेकिन लेकिन Pakistan ना अनफॉर्चुनेटली बड़ी, हम लोग, मुझे बड़ा बुरा लगता है सीधी बातें बोलते हुए, लेकिन मैं फैक्ट्स हैं क्या करें, हम बड़े अनएथिकल लोग हैं, ठीक है।
हम्म। हम्म हाँ हाँ। हम्म।
अमेज़न ने Pakistan को खोला था, क्या असर किया हमने, है ना।
हम्म।
अभी जो आपने इदारों में नाम लिया, एक बहुत बड़ा इदारा है इनका, सब समझ जाएंगे, इसको मुझे नाम लेने की ज़रूरत भी नहीं है, ठीक है।
हाँ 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 समझ गया बिल्कुल हाँ हाँ।
तो वो क्या हुआ उसका, गालियाँ देनी शुरू हो गए ना।
हम्म। हम्म।
आप एक बड़ा ख्वाब दिखाएंगे लोगों को तो यही होगा। अमेज़न आने के बाद फ़ायदा तो हंड्रेड परसेंट होना है, मैं जितना समझता हूँ।
हम्म हम्म सही।
दराज आई, फ़ायदा हुआ, दराज ग्रो कर रही है, हमें ही फ़ायदा हो रहा है।
हम्म। हम्म।
दराज आपको एजुकेट कर रही है, पीछे अली बाबा है, वो इन्वेस्टमेंट कर रही है, सब कुछ कर रही है।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
Influencer marketing मुझे लगता है हमें सिखाई दराज ने।
हम्म।
अभी उन्होंने एक इवेंट किया Influencer marketing का बहुत तगड़ा, अब मेरा हर क्लाइंट बोलता है उस इवेंट को देख के यार हम Influencer marketing करते हैं।
हाँ। हम्म।
पहले हमें एजुकेट करना पड़ता था उसको। वो कहता था मैं हाँ, वो हाँ मैं क्यों दूँ उसको पैसे?
brand को बताना पड़ता था टिकटॉकर को बुलाएंगे हम।
अबे भाई आपको देने पड़ेंगे। अगर आपकी ऑडियंस की रेलेवेंसी आती है उसके साथ तब ठीक है? तो वो एजुकेट कर रहा है मार्केट ये आपके लिए बड़ी एक ब्लेसिंग है। अमेज़न आएगा तो फ़ायदा ही होगा। दराज को कंपटीशन मिलेगी। अभी दराज के पास कोई कंपटीटर नहीं वो अपनी मर्ज़ी कर रहा है मोनोपोली क्रिएट हुई हुई है उसकी। अमेज़न आएगा तो कंपटीशन मिलेगा नंबर वन दूसरा वो भी एजुकेट कर रहा होगा मार्केट दराज भी एजुकेट कर रही होगी मार्केट तो लोगों का ट्रस्ट जो दस साल बाद आना है वो शायद पाँच साल में आ जाएगा। जो लोग पेड मार्केटिंग करके चीज़ें नहीं सीखना चाहते जो मार्केट प्लेस पे बेचना चाहते हैं उनके पास दो ऑप्शन आ जाएंगे।
हाँ, हाँ।
ठीक है दराज उनको सब्सिडाइज करेगी अमेज़न उनको कम्पीट करने के लिए अपना कुछ करेगी।
कंपटीशन होगा तो फिर
कंपटीशन ही मार्केट को करेक्ट करने की सबसे बेहतरीन चीज है।
चीज है हाँ।
आप आपका आया ना वो के इलेक्ट्रिक एक।
काम चल रहा है।
कॉम्पिटिटर नहीं होगा तो मोनोपोली
ये होता है बिल्कुल हाँ बिल्कुल मोनोपोली है। अच्छा इसमें ब्रांडिंग जो है वो किसी भी कंपनी के लिए अपनी ब्रांडिंग के लिए कोई अपना खुद सर्विसेज दे रहा है उसकी ब्रांडिंग हो गई या अपने प्रोडक्ट की ब्रांडिंग हो गई। ब्रांडिंग के तीन इंपॉर्टेंट फैक्टर्स क्या हैं? अगर मैं उनको समराइज कराऊँ तीन फैक्टर्स के अंदर के तीन सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर्स।
आप कंपनी की ब्रांडिंग की बात कर रहे हैं?
किसी भी पर्सनल ब्रांडिंग हो गया कंपनी ब्रांडिंग हो गई तीन एक एलिमेंट होंगे ना अगर उसके अलग अलग है।
उसकी एक अलग अलग चीज़ होंगी।
हाँ।
एक तो ये कि रेलेवेंट ऑडियंस को समझना सबसे पहले कि मेरी रेलेवेंट ऑडियंस कौन है ठीक है?
हम्म।
और उसी में रहना।
हम्म।
वो आपकी वो आपका पाया बड़ा होता रहेगा। मैं huge shout out to Muzammil Muzammil Hasan Zaidi. जब उसने podcast शुरू करी थी कि आप देखें उसको व्यूज़ कहाँ थे।
हाँ।
लेकिन वो स्टिक रहा मैं करूँगा मैं करूँगा करूँगा करूँगा।
मार्केट बना गया। हम्म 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 हम्म
सेम है जुनैद अकरम उसकी अपनी मार्केट है ठीक है? सेम है हमजा भट्टी उसने अपनी मार्केट ले ली जुनैद जो अपनी कर रहा है। तो आप अगर पर्सनल ब्रांड कर रहे हैं तो अपनी ऑडियंस को आप आज समझे कि मेरी ऑडियंस कौन है मैं किससे बात कर रहा हूँ ठीक है? हम ये कहते हैं यार दस हज़ार फॉलोअर से क्या हुआ? भाई भाई दस हज़ार लोग कभी तुमने लाइव देखे?
हाँ।
कितने होते हैं?
हम्म
स्टेडियम भर जाता है पूरा दस हज़ार लोगों से। तो दस हज़ार लोग भी जो आपकी सुन रहे हैं वो इम्पोर्टेंट है और वही ग्रो करेगा वही वर्ड ऑफ माउथ फैलाएगा ठीक है?
हम्म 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 हम्म
तो ऑडियंस को समझना है कि मेरी ऑडियंस कौन है और उसी तरह बात करनी है ताकि आपकी ऑडियंस समझे।
हम्म हम्म
अगर मैं एक मिडिल क्लास लोग लोगों से बात कर रहा हूँ तो मैं अपनी अमेरिकन अंग्रेज़ी में बात नहीं करूँगा मैं उनकी ज़बान में बात करूँगा।
हम्म हाँ।
अगर मुझे मेरी टारगेट ऑडियंस कराची वाला है तो मैं कराची की एग्जांपल्स दूंगा।
सही। हाँ हाँ। हम्म
मेरी ऑडियंस Pakistan है तो मैं हर हर एग्जाम्पल से मुझे बात करनी पड़ेगी।
हम्म
तो पहली चीज़ है ऑडियंस को समझना।
हम्म
दूसरा है कंटेंट बनाना। पर्सनल की बात पर्सनल की मैं बात यार आप जहाँ जैसे आप कंटेंट बना सकते हैं ना आप भले सेल्फी से बनाएं आप कंटेंट बनाएं एक बात करें लेकिन जेन्युइन होनी चाहिए।
हम्म हाँ हाँ। वैसे बनाए। हम्म हम्म हम्म
जेन्युइन लोग खुद फील कर लेते हैं ये जेन्युइन है। और मार्केट आपकी बात बाद में आके टाइम प्रूव कर देता है कि आप कितने जेन्युइन थे कितने जेन्युइन नहीं थे ठीक है? तो स्केल में कंटेंट निकालें ठीक है?
सही।
और लास्ट चीज़ जो है कंसिस्टेंसी कि आप कंसिस्टेंट रहें कि एक चीज़ आपने जो की है वो आप करते रहें करते रहें करते रहें करते रहें एक ही बार हैमर करते रहें हैमर करते रहें हैमर करते रहें तो आपका एक ब्रांड स्टैब्लिश शुरू होता रहेगा।
हम्म।
अच्छा भाई ये उसामा है ये उसामा है ये उसामा है ये उसामा है। कंपनी के अंदर अलग तरीके से करते हैं आप। कंपनी के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ इज़ योर कल्चर ठीक है? आप लोग जो है वो तस्वीरें लगाने से टेबल टेनिस रखने से फुटबॉल टेबल लगाने से वो गैरी भी I am big fan of Gary Vee तो वो कहते वो उसी सीखी थी मैंने एक हाँ, आप कॉफ़ी फ्री देने से आपके कंपनी में कल्चर नहीं डेवलप होता। कल्चर डेवलप तब होता है जब आपका चाय बनाने वाले हाँ। से लेके सीईओ तक कोई डिस्क्रिमिनेशन ना हो हर बंदे को इक्वल जो है वो रिस्पेक्ट दी जा रही हो हर बंदे की जेडी डिफाइन हो हर बंदा एक दूसरे से बात कर रहा हो हर बंदा इतना ओपन हो कि सीईओ के पास जाए और अपनी बात को बगैर डरे किसी के साथ शेयर कर सकते हैं।
हम्म।
This is how you build culture जिसको आपने हायर किया उसको ओनरशिप दें उसको रिस्पॉन्सिबिलिटी दें अकाउंटेबिलिटी रखें उसके ऊपर लेकिन सारी चीज़ें दें। This is how you build your culture आप हमारे आपको पता है हमारी एजेंसी के अंदर we have done one thing पहले हमारा सैटरडे ऑफ नहीं होता था हमने सैटरडे ऑफ कर दिया। फिर हमने ये तो सबने किया। हमने एक और चीज़ की है मेरे एक उस्ताद हैं अंजुम सोहेल उन्होंने मुझे एक सजेशन दी ठीक है? मैंने इम्प्लीमेंट किया हमने अब इसी महीने से इम्प्लीमेंट किया वो। हमने क्या किया मैंने अनाउंसमेंट की कि भाई जिसकी बर्थडे है उसको फुल डे पेड लीव मिलेगी और उसकी जो एनुअल लीव है उसमें से नहीं कटेंगे पैसे ठीक है? और हम उसके घर पे एक बड़ा खूबसूरत सा गुडी बैग भिजवाते हैं। और कोशिश मेरी होती है कि अगर करीब हो तो मैं खुद दे के आ जाऊँ। आप इमेजिन कर रहे हैं कि कितनी कनेक्टिविटी बिल्ड होती है आपसे आपकी इस चीज़ से अपनी टीम की। तो कल्चर ना इतने मज़े से नहीं बनता। नंबर वन थिंग और मैं समझता हूँ ये इंपॉर्टेंट है कल्चर कल्चर अच्छा होगा लोग अपनी बड़ी सैलरी छोड़ के छोटी सैलरी में काम करने के लिए तैयार हो जाएंगे आपके साथ। मेरे साथ हुआ है। सेकंड चीज़ अगेन आप कंटेंट बनाएं अपनी कंपनी का जो मैं बड़ा लैक करता हूँ अभी अपनी कंपनी के हिसाब से। और तीसरी चीज़ I don't think तो कोई और चीज़ इंपॉर्टेंट होगी बिल्ड करने के लिए। I think सब सबसे चीज़ थर्ड चीज़ है कि वो आपकी जितना भी जो परफॉर्मेंस है ना एज अ कंपनी वो आप बताएं लोगों को कि हमने ये, ये चीज़ की है। तो हमारी कंपनी के अंदर चार कोर वैल्यूज़ हैं। सेवन कलर्स हैं 7 Figures अगर आप लोगों देखेंगे तो चार कलर्स हैं। uh, उसकी वो चार कलर चार चीज़ें रिप्रेजेंट करते हैं। Honesty dedication transparency and happiness ठीक है? चार को कोर वैल्यूज हमारी। और ये किसी भी कंपनी के अंदर अगर आएंगी तो परफॉर्मेंस भी अच्छी होगी कल्चर भी अच्छा बिल्ड होगा क्लाइंट भी खुश होंगे टीम आप रिस्पेक्ट भी देंगे सब कुछ ठीक हो जाएगा। और ये आप उठा उठा के लोगों को बताना शुरू कर दें। आपकी कंपनी प्रोफाइल बिल्ड होती रहेगी।
बिल्कुल लास्ट में मैं एक चीज़ पूछता हूँ यार 7 फिगर कैसे कमाने हैं?
कैसे कमाते हैं हम?
हाँ। नहीं किसी को भी अगर कमाने हो भाई कह रहा है यार उसामा भाई सेवन फिगर कमाने हैं आप कैसे कमाओगे?
तो अच्छा 7 Figures कमाने हो,
वही व्हाट्सएप पे जो मैंने सवाल पूछा था।
ठीक है, तो ये बड़ा ज़बरदस्त क्वेश्चन है।
हाँ अब मुझे आप बताओ बिल्कुल आखिर मैंने इसलिए रखा कि अब आप जितना टाइम ले ले लो।
<laughs> देखें, सबसे पहली चीज़ जो मुझे आज जाके समझ में आती है, अपने कोई चौदह साल से मैं काम कर रहा हूँ, छः साल अब्बा के साथ लगाए, सात साल, फिर आठ नौ साल यहाँ पे हुआ है, वो कुछ ज़्यादा टाइम हो गया, चौदह पंद्रह साल हो गए।
हाँ। हाँ। हाँ हाँ हाँ। हम्म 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 हम्म
पहले सब बोलते थे विजन बड़ा करो, विजन बड़ा करो, विजन बड़ा करो।
हम्म हम्म हम्म
अभी बुकिश बातें लगती थी मुझे, लेकिन आज चीज़ें समझ में आती हैं कि किसका फ़ायदा क्या है।
हम्म।
अब मैं आपको एग्जाम्पल देता हूँ, फिर मैं आपको कनेक्ट करूँगा।
हाँ हाँ।
हमारा ऑफिस था जितना, जित, अब ये podcast का इतना बड़ा कमरा है, इतना बड़ा हमारा ऑफिस था।
हम्म हम्म
हम तीन लोग बैठते थे, राशिद, मैं और साद, ठीक है।
हम्म।
हमें अनफॉर्चुनेटली लैंडलॉर्ड आया, उन्होंने बोला भाई मैं जगह बेच रहा हूँ, खाली कर।
खाली करो हाँ।
अच्छा भाई अब, अब दो और जगह ढूंढनी है, तो जब हम और जगह ढूंढने आए तो हमें कोई छोटी जगह मिली नहीं रही।
हम्म।
हम उसका किराया किराया देते थे पंद्रह हज़ार रुपये, पंद्रह हज़ार रुपये किराया देते थे उसका, उस जगह का।
हम्म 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 हम्म
बहुत बहुत पहले की बात है। अब आ, अच्छा वो थे भी फुप्पा मारे, पंद्रह भी नहीं सात हज़ार रुपये, सात हज़ार रुपये देते थे।
हम्म। हाँ, सही।
तो हमने कहा यार पंद्रह हज़ार में मिलेगी अब जगह, ये पंद्रह हज़ार तो बहुत पैसे हैं, बिल्कुल वो आठ छः सात आठ साल पहले का होता है।
हम्म। हम्म। हाँ समझ गया।
तो मैं कहा कि करना तो आपको कोई ऑप्शन ही नहीं है।
हम्म।
तो हमने सात हज़ार की जगह ढूंढी, नहीं मिली हमें। हमने कहा चलो बजट डबल करते हैं, पंद्रह हज़ार रुपये देखते हैं।
हम्म।
हमने पंद्रह हज़ार रुपये की हमें जगह मिल गई।
हम्म।
वो कमरे को ज़रा सा छोटा करना है, लेकिन दो कमरे थे।
अच्छा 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 सही।
हमने वहाँ पे काम किया, हमने बोला यार एक कमरा एक्स्ट्रा पड़ा रहेगा, क्या फ़ायदा। हमने कहा मिल भी नहीं, ले लेते हैं।
हाँ।
छः महीने के बाद हमने बोला जगह कम पड़ रही है, ठीक है। हमने कहा और बड़ी जगह जाते हैं, तो तीन कमरे का देखते हैं। हमने एक ऑफिस देखा जो हमें बहुत अच्छा लगा, समझ में आया।
हम्म। हम्म हम्म।
उस ऑफिस का रेंट था अस्सी हज़ार रुपये, हम पंद्रह दे रहे हैं।
हम्म।
तो सबने बोला यार भाई ये तो एकदम से इतनी बड़ी जंप ना करो ना।
<laughs> हम्म।
तो मैंने कहा यार ये ऑफिस समझ में आ गया, ये भी फिल नहीं हो रही थी ना। हम, हम ये सोचते थे कि यार दो कमरे कैसे भरेंगे।
हाँ हो गया।
इतना बड़ा हॉल था उसका, मतलब हमारे लिए उस वक्त इतना बड़ा हॉल था कि वो हम वो क्रिकेट खेले वहाँ पे हम, ठीक है, one tip one tip out वाला, और तीन कमरे थे उसके अंदर।
हम्म हम्म। सही। हाँ हाँ हाँ। हम्म।
अब वो तीन कमरे तो आ गए, दो कमरे हमारे ऑलरेडी वहाँ से शिफ्ट हो गए, तीसरे कमरे के अंदर हमने दो रिसोर्सेज और हायर कर ली, हॉल पूरा खाली पड़ा हुआ।
हम्म। हम्म। हम्म।
दो साल बाद हम बोल रहे हैं यार जगह कम पड़ रही है, और बड़ी जगह पर जाता है, ठीक है।
हम्म।
तो ऐसा होता था। अभी मैंने रिसेंट जो हमने ऑफिस लिया, आई थिंक वो 500 यार्ड्स के ऊपर कोई जगह है।
हम्म हम्म।
मेरी बहुत, मेरे ख्याल है 25 लोग मेरे साथ रिमोट काम करते हैं, तो दो टीम्स मेरी रिमोट हैं, एक टीम मेरी इन हाउस कराची के अंदर है।
हम्म।
तो we are team of 65 people now.
अच्छा अच्छा माशाल्लाह।
तो 500 यार्ड्स की भी हमारे पास जगह है, उसमें मल्टीपल रूम्स हैं, हॉल है, बड़ी एक बहुत बड़ा रूम है, और टेबल टेनिस की भी जगह है बाय the way, <laughs> ठीक है।
हम्म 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 हम्म। ओह बेहतरीन।
हमने वो लिया, हमने कहा यार इसमें भी बहुत बड़ी जगह है तो क्या करें,
हाँ।
हो जाएगा।
आज वो जगह कम पड़ रही है हमें। मैं आपको लिटरली सारी बातें बता रहा हूँ ये।
हम्म।
हमें जगह कम पड़ रही है अब वो। इससे एक चीज़ मुझे समझ में आई।
हम्म।
जब हम नाम सोच रहे थे ना अपनी कंपनी का 7 Figures, जो रेलेवेंट आपके आंसर से, तुमने कहा यार एक एजेंसी बनानी है जो ECommerce ब्रांड्स को बिल्ड करेगी और मार्केटिंग सर्विसेज देगी, नाम सोचो क्या होना चाहिए।
हाँ हाँ 7 Figures हाँ। बिल्ड करेगी। हम्म। हम्म।
तो हम बैठे हुए थे, मैं उस वक्त लाहौर होता था, तो मैं लाहौर से साद और राशिद करा, कराची से, और मेरे साथ एक और होते थे अदनान भाई, वो भी कराची से, ती, तीनों लाइव और, और कराची से ऑनलाइन और मैं लाहौर से ऑनलाइन।
हम्म
डिफरेंट डिफरेंट सोचे, डिफरेंट हुआ, हमने कॉल बंद कर दी। तीन दिन तक लगातार सोचते रहे, कोई एक नाम दे रहा है, कोई दूसरा नाम दे रहा है। मैं बैठा बैठा मैंने कहा यार हर बंदे की प्रोफाइल पे एक चीज़ लिखी होती है, seven figures e commerce media buyer, seven figures e com owner.
हम्म। सिक्स फिगर अच्छा। हम्म।
और ये मैं उन लोगों की बात बता रहा हूँ जो बड़े बड़े इन्फ्लुएंसर्स हैं, गोरे, एलेक्स फतोतॉफ, I build a seven figure brand.
हाँ। हम्म। हम्म।
तो मैंने कहा why not seven figures, हम अपनी कंपनी का नाम रखते हैं 7 Figures ECommerce.
हम्म। 7 Figures
तो हमने डोमेन लेना था, अब हमने डोमेन लेना था, हमने सर्च किया तो हमारा ऑलरेडी डोमेन बुक था।
हम्म। बुक था। हम्म।
अब पता नहीं कहाँ कहाँ से रेफरेंस लगा लगा के, अब वो मैंने कहा यार छोड़ो इतना लंबा, मैंने कहा यही चाहिए, यही है नाम हमारे कंपनी का।
हम्म।
तो हमने लगा लगा के लगा लगा के हमने एक बंदा ढूंढ लिया, उसने बोला चार लाख रुपए लूँगा।
हम्म। अच्छा।
हाँ हमारी पूरी, क्योंकि हमारा एक ट्रायल था, मेरे ECommerce ब्रांड चल रहा था, ये हमारा ट्रायल था, तो हमने इसके लिए वन मिलियन बजट सेपरेट किया हुआ था।
सही। हम्म। हम्म। हम्म।
चार लाख रुपए हम डोमेन पे दे दें,
हम्म।
तो डॉट कॉम तो अवेलेबल था ही नहीं, क्योंकि वो मल्टी बिलियन डॉलर कंपनी है, वो तो देगी भी नहीं मुझे।
हाँ वो तो समझ गया।
तो ये बंदा मिल गया था, मैंने कहा भाई ये नाम तो यही चाहिए हमें।
हम्म।
तो we pay I think three seventy five three fifty जो निगोशिएशन हुई थी, हमने पे किया डॉट कॉम डॉट पी के और डॉट पी के दोनों हमने लिए, क्योंकि हमने कहा था विजन यही है 7 Figures.
हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
तो हमारे जो 7 Figures नाम लेने की वजह थी वो ये थी कि हम 7 Figures ECommerce को बनाएंगे, ठीक है।
हम्म। हम्म।
क्यों? क्योंकि सिक्स फिगर आपका ब्रांड है तो nobody give a fuck about you, ठीक है।
हम्म हम्म हम्म।
और एट फिगर जाने के लिए आपको 7 Figure से होके जाना पड़ेगा, और 7 Figure हमारी कंपनी का नाम है।
सही। 7 फिगर हो के जाना पड़ेगा।
तो that's the whole thing behind.
हम्म सही। सही।
Internally जो हमारा कंपनी का विजन था वो ये था, we have to build a million dollar company जहाँ पर सारे लोग खुश हों।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
ये जो सारे लोग खुश हों, this is the ultimate vision of 7 Figures, ठीक है।
hmm सही।
तो दोनों विजन हमारे लाइन में होते, नाम के साथ में नाम ले लिया।
ठीक।
तो अब जो आपका सवाल है ना वो सारी इन्हीं बातों से निकलेगा।
हम्म हम्म।
अगर आपने इस सोच के निकले हैं कि मैंने एक लाख रुपए बनाने हैं, तो आप एक लाख रुपए ही बनाएंगे, ठीक है।
हम्म हम्म।
गूगल के अंदर एक रज़ा मतीन होता है, मैं very good connection of mine Raza Mateen, उन्होंने कहा था जब गूगल में काम करता था वो, तो उन्होंने कहा था कि गूगल में एक चीज़ बात सिखाई थी, मून शॉट थिंकिंग।
हम्म हम्म।
वो बोलते हैं भाई बड़ा सोचो, नहीं सोचो छोटा, क्या होगा, अचीव नहीं होगा ना।
हम्म हाँ फेल हो जाएंगे।
वो बोलते हैं ना shoot for the star, at least you will land on the moon, है ना।
हम्म यस।
तो आप हमेशा अपना विजन बड़ा रखें।
हम्म
रियलिस्टिक हो लेकिन बड़ा हो। लोग हंसें आपके विजन। वो स्टीव जॉब बोलता था अगर आपका विजन सुन के कोई बोलो तो अगर वो लोग हंसें तो समझ जाओ आप you are on a right thing you are on a right direction.
छोटा है हाँ। हम्म हम्म
तो जो भी सोच रहा हूँ मैं अगर ब्रांड बिल्ड करने की बात कर रहा हूँ मैं सोचूंगा यार मेरी जो ना सत्तर आउटलेट्स होंगी तो मैंने हर हर चीज़ को प्लान करते हुए चलना है, फिर उसकी लिस्ट बनेगी, प्रायोरिटी सेट होंगी कि मैंने स्टार्ट कैसे करना है, मैं बिल्ड कैसे करूँगा।
हाँ। हम्म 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 हम्म
तो विजन बड़ा होगा लाजमी।
हम्म
आप आज ये सोचेंगे यार मेरी अगर कंपनी चार मिलियन का एक्सपेंस करे, मेरे पास पेरोल आ रहा हो तीन मिलियन, आज हमारे पास यही होता है पेरोल आ रहा है तीन चार मिलियन का, मैं चार साल पहले अगर सोचता है तीन चार मिलियन का पेरोल मैं ठीक है आज भी होता है क्योंकि बूटस्ट्रैप कंपनी है, लेकिन आज हम कहते हैं यार हम अपनी कंपनी को हंड्रेड लोग हंड्रेड पे कैसे लेके जाएं, इसकी प्लानिंग करते हैं।
हाँ हाँ। हाँ हाँ। पागल हो जाते हैं हाँ। सही। हम्म हाँ हाँ। हम्म
हमारा विजन तो हज़ार लोगों की कंपनी का बनाने का है अभी फिलहाल, कि हज़ार लोगों की कंपनी हो, हंड्रेड ECommerce ब्रांड हम खुद ओन करते हो मिनिमम, ठीक है, ये ये हमारा विजन है।
हम्म हम्म हम्म
अभी तक हमने तीन ECommerce ब्रांड बनाए, सौ की हम बात कर रहे हैं, कितना टाइम लगेगा?
हम्म
मुझे हमें तकरीबन तीन साल हो गए कंपनी बनाए हुए, ठीक है, तो सौ तक पहुंचने में कितना टाइम लगेगा?
हम्म हम्म
लेकिन हमारा विजन है हमें करना है, और विजन के साथ ये भी है कि सारे लोग खुश भी हों जो हमारे साथ काम कर रहे हैं।
हम्म हम्म
तो विजन सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपका आपका माइंडसेट डेवलप करने के लिए, क्योंकि अगर आपका माइंडसेट ही नहीं है, आप डर रहे हैं यार मैं कर ही नहीं सकता ये चीज़, तो आप प्लानिंग तो दूर की बात, आप उसके ऊपर कोई स्टेप भी नहीं लेंगे करने के बाद।
हम्म हम्म
लेकिन अगर अगर माइंडसेट बढ़ा है ना तो आप प्लानिंग करेंगे, आप रिस्क लेंगे, और आप रिस्क जो होगा वो कैलकुलेटेड होगा, आपको पता होगा मैंने यहाँ पहुँचना है और इसके ये इसके बगैर पहुँच नहीं सकता।
हम्म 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 पहुंच नहीं सकता।
ज़बरदस्त चीज़ जो एक और मेरे मेंटोर आए हुए थे मेरे ऑफिस, अयाज भाई, तो मैंने कहा अयाज भाई फटती है अब, सीधी बात है, जब तीन चार मिलियन का पेरोल आता है ना मेरे पास, कभी कभी शेक हो जाता है भाई, ठीक है, तो मुझे एक्सपेंड भी करना है, रुकना भी नहीं यहाँ पे, तो ग्रो कैसे करें?
हम्म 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 हाँ। बढ़िया सही। हम्म हम्म
तो उन्होंने मुझे बड़ी बेहतरीन बात बोली, उन्होंने बोला मेरी कंपनी है, ठीक है, जो कि मैं उनका नंबर नहीं बताता कि फॉर एग्जांपल कि यार दस मिलियन डॉलर वैल्यूएशन कर दी अभी, अब मुझे हंड्रेड मिलियन डॉलर की कंपनी बनना है, तो मैंने तो कभी बनाई नहीं,
हम्म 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 हम्म
तो मुझे वो लोग चाहिए
जो हंड्रेड मिलियन डॉलर की कंपनी बनाया।
कंपनी में काम करके आ चुके हूँ, बना के आ चुके हूँ, उनको बेच के आ चुके हूँ, तो आपको वो चाहिए लोग।
हम्म हम्म हम्म
तो स्केलिंग के अंदर आपको लोग चाहिए होते हैं।
हम्म
मैं तो बिलीव करता हूँ स्टार्टअप के अंदर भी लोग चाहिए होते हैं, नहीं चलती, कभी भी नहीं चलती।
वन मैन आर्मी नहीं चलती। हम्म हम्म
आप मैं मैं जिन ब्रांड्स में काम करके आया हूँ, क्रेव मार्ट, दुकान, सब, अभी जिन जो मेरे क्लाइंट्स हैं, बहुत सारे ब्रांड्स के अंदर मैंने सब में तो नहीं थी, लेकिन बहुत सारे ब्रांड्स में थी, वो वन मैन वो समझता था मैं हूँ अकेला, सारे काम मुझे आते हैं, ठीक है, जो मैंने बंदा हायर किया है ना वो उसको कुछ नहीं आता, मैं बताऊंगा क्या आता है, तो फिर तुमने हायर क्यों किया उसको?
हम्म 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 हम्म
तो विजन बड़ा रखना है, लोग अपने साथ सही अटैच करना है जो आपसे बेहतर हों, जिस डोमेन में आप लैक करते हैं उस डोमेन में सबसे पहले हायरिंग करें, ठीक है, तो आपसे बेहतर हों, आपसे ज़्यादा एक्सपीरियंस।
हम्म हम्म समझ गया।
फिर तीसरी चीज़ आप उनकी सुनें,
सही। हम्म
क्योंकि आप दुख होगा कि यार मेरी कंपनी मेरा डिसीजन क्यों नहीं आ रहा, वो आप, आपको करना पड़ेगा बर्दाश्त।
हम्म हाँ सुन। ठीक।
लास्ट चीज़ इज पेशेंस.
हम्म
और ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है।
ये तो हर चीज़ में है।
ये चार चीज़ें अगर आपने कर ली ना तो 7 Figures क्या है, वो 8 Figures भी जाना मुश्किल नहीं है।
हम्म। हम्म।
एंड अल्टीमेटली क्या होगा, फेल हो जाएंगे जब आप, और ये दैट्स अ फिफ्थ पॉइंट, और ये फिर मुट्ठी बनती है, ठीक है।
हाँ।
जो पांचवा पॉइंट ही यही है, अनस्टॉपेबल फियरलेस।
हम्म हम्म
क्या होगा, मतलब वर्स्ट क्या होगा, कायदे आज़म बोलते थे ना, hope for the best, prepare for the worst.
हम्म हम्म
तो क्या होगा, मैं बंद हो जाएगी कंपनी।
हम्म
पहले भी तो थी, जब कोई मैंने जब मैंने कोई काम ही नहीं करता था तब भी तो मैंने कंपनी बना ली ना, बंद कर देंगे, दोबारा बिल्ड करेंगे, बैंकरप्ट हो जाएंगे दोबारा, पहले भी हो चुके हैं, दोबारा हो जाएंगे, ठीक है।
हम्म एक्सपीरियंस आ जाएगा। हम्म हम्म हम्म
उसकी प्लानिंग करनी ज़रूरी है कि कितने लोगों को मैंने हायर करना है, रन में मैंने कितना बनाना है, उसकी वर्स्ट केस में सिचुएशन अगर आ गई तो मैं कैसे प्लान करूँगा।
हम्म
आपको मैं मतलब कि क्या बताऊँ, लोगों को, बहुत सारे लोगों को पता नहीं होगी, आपने कभी जोहो यूज़ किया है?
हम्म, नहीं
ओके, आप सर्च कीजिएगा जोहो।
हम्म हम्म
जोहो एक ईमेल मार्केटिंग और सीआरएम सारी चीज़ें हैं, याद आ गया?
हाँ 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 हाँ।
ठीक है। आपको पता है कितनी वर्क करती है वो कंपनी इंडिया में?
हम्म
मुझे याद पड़ता है 40,000 करोड़ की कंपनी है वो, 1 लाख एम्प्लॉई हैं उसके, ठीक है। और वो साउथ इंडियन है जो उसको होस्ट करता है, धोती पहनता है, साइकिल में ऑफिस आता है, समझ रहे हैं? उसका
साउथ इंडियन तो खैर अभी बड़े बड़ी कंपनीज के सीईओ बन गए।
उसका पता है उसका ब्रेक थ्रू क्या था?
हाँ हाँ हाँ
उसने कहा था कि कोविड के अंदर हमने अच्छे खासे पैसे बनाए थे पहले प्री कोविड, और कोविड आ गया तो पूरी दुनिया के हाथ पर हिल गए थे, ठीक है।
हम्म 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 हम्म
हमारे, हमने बोला हमारे पास 2 साल का रनवे है, हमारे सारे क्लाइंट चले गए, बिजनेस पूरा बंद हो गया, 1 रुपए का रेवेन्यू नहीं हुआ बस।
हम्म हम्म
तो हम सारे पैसे लगाएंगे 2 साल, और ये पॉजिटिव चीज़ हमारे लिए, जो हम नहीं कर पा रहे थे वो हम अब करेंगे। तो 2 साल आर एन डी करते हैं बैठ के, एक साल आर एन डी करेंगे, एक साल इम्प्लीमेंट करेंगे।
सही है। हम्म
तो एक साल तक सोचते रहते हैं क्या करना है। उसने एक बंदे को फायर नहीं किया था अपनी कंपनी से, रनवे बनाया हुआ था। वर्स्ट सिनेरियो में प्लानिंग मौजूद थी उसकी, अच्छे टाइम में उसने प्लानिंग की हुई थी।
हम्म हम्म
तो 2 साल बाद उन्होंने पूरा सीआरएम लॉन्च किया। उन्होंने कहा देखा कंपनी को क्या क्या प्रॉब्लम्स आ रही हैं। और वो एक मैं वीडियो देखी जिसके थ्रू मुझे नॉलेज मिली है, उस वीडियो के अंदर बोले 4 अमन गुप्ता आ जाएंगे शार्क टैंक के, चार अड़तालीस, अड़तालीस अमन गुप्ता आ जाएंगे शार्क टैंक के, एक कंपनी जोहो, ठीक है।
हाँ हाँ अड़तालीस सही।
Pakistan की एग्जांपल दूँ, सलीम गौरी,
हम्म
उनकी आप बताएं, उन्होंने, उन्होंने पूरा बताया है कि कोविड के अंदर हमने कैसे प्लानिंग।
हमें Pakistan की स्टोरियाँ ही नहीं पती ना, सिस्टम है, फोलियो है, आपके इतने बड़े बड़े नाम हैं।
मैं आपको बताता हूँ सर, आप, आप, आपको बताऊं सलीम गौरी, मैंने उनसे क्या चीज़ सीखी थी।
हाँ हाँ हाँ
उन्होंने बोला हम हर महीने और शायद महीने शायद क्वार्टर,
हम्म हम्म
शायद क्वार्टर पे प्लानिंग करते थे कि व्हाट इफ पूरी दुनिया बंद हो जाए और हम या डिजास्टर आ जाए तो हम काम हमारा बंद कैसे, हम क्या करें हमारा काम बंद ना हो।
हम्म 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 हम्म
कितनी बेवकूफ़ लगेगा आपको बोलते हुए ये। फिर कोविड आ जाता है, और पूरी कंपनी रिमोट चली जाती है, क्योंकि उन्होंने पहले प्लानिंग की हुई थी।
हम्म।
तो आपको हर सिनेरियो में प्लानिंग करनी है कि हमारा फंड खत्म हो जाएँगे तो क्या होगा, टीम छोड़ के भाग जाएगी तो क्या होगा, एक को फाउंडर छोड़ के चले गए तो क्या होगा, लेकिन कंसिस्टेंट।
लेकिन कंसिस्टेंट रहना है।
तो that's the five rules
to get 7 figures.
to to be that stage.
चलें जल्दी से मुझे एक ना बिल्कुल लास्ट एक मिनट है, आप बता दें कि where do you see Pakistan ECommerce अगले पाँच साल में, इन हालात को मद्देनज़र रखते हुए।
मुझे लगता है अभी भी बहुत रूम है, अभी भी ग्रो करेंगे, स्लो करें स्पीड करें, ये सिचुएशन पर डिपेंड करेगा।
हम्म।
लेकिन ब्रांड अगर आप नहीं बनाएंगे तो बहुत जल्दी आपका बिजनेस बंद हो जाएगा, ठीक है। अल्टीमेट चीज़ ही ब्रांड बिल्डिंग है। आज जिसने ब्रांड बना लिया वो आगे।
एक चीज़ आपने ब्रांडिंग में मिस करी जो मैं हाईलाइट करूँगा, वो है कस्टमर सर्विसेज।
जी जी
जो हमारे यहाँ ये होता है कि रेस्टोरेंट भी खुलता है, छः महीने तक खाना अच्छा होता है, छः महीने बाद जो है क्वालिटी गिरा देते हैं।
मेरी एक वीडियो, इसमें मैंने एक वीडियो लगाई वो है branding explained in three minutes, मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर लगी हुई है।
हम्म हम्म डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे हम।
उसके अंदर मैंने पूरी, हाँ वो उस, उसमें आप देखेंगे तो branding is not a customer service, branding is not a logo, branding is not a good design, ठीक है, branding is not a name, but then what is branding?
हम्म hmm hmm हम्म hmm Hmm
Branding is everything, it's a process, it's a gut feeling जो आप डेवलप करते हैं।
हम्म हम्म
आप एप्पल जाते हैं, आपको ख़रीदना है एप्पल, आपकी गट फीलिंग बोल रही है मैंने ख़रीदना है, अगर आपके पास पैसे हैं तो आपने ख़रीदना है एप्पल।
हम्म इतना रिलायबल बन जाओ कि पीछे तीन मॉडल सेम टू सेम आ रहे हो, कोई फ़र्क नहीं।
ये गट फीलिंग आपने आपने कस्टमर्स की गट फीलिंग डेवलप कर दी।
हाँ
आईफोन पंद्रह के लॉन्च हुआ, आप दुबई मॉल उठा के देखें कितना रश था।
हाँ
गट फीलिंग है, मुझे चाहिए, मैं, मैं मुझे अगर अपना लैपटॉप अपग्रेड करना है और ज़बरदस्त वाला अपग्रेड करना है तो मैंने मैकबुक प्रो लेना है।
हाँ हाँ
That's a gut feeling, ठीक है।
सेट है, ठीक।
तो गट फीलिंग डेवलप करने के लिए कस्टमर सपोर्ट भी ठीक होगा, वेबसाइट भी ठीक होगी, लोगो भी अच्छा होगा, नाम भी अच्छा होना चाहिए, वेबसाइट भी अच्छी होनी चाहिए, क्रिएटिव भी अच्छी होनी चाहिए, नाम भी, पैकेजिंग भी अच्छी हो, प्रोडक्ट भी अच्छा हो, सब चीज़ें अच्छी होंगी तो ब्रांडिंग होगी।
हम्म हम्म तब काम होगा।
तो branding is a process and it's a gut feeling, जिसके रिजल्ट के अंदर आप, जिसका रिजल्ट है उसको बोलते हैं ब्रांड।
hmm हम्म उसको branding. Thank you so much Usama, आपने जो है वो टाइम दिया और बड़ा कुछ सीखने को मिला, प्रैक्टिकल एक्सपोजर जो है वो मिला, और इंशाल्लाह दोबारा भी आपको बुलाएंगे मज़ीद इसको हम करने के लिए।
इंशाल्लाह।
Thank you so much viewers, और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। फेसबुक और इंस्टाग्राम के ऊपर शॉर्ट क्वेश्चन आ रहे होते हैं तो वहाँ पे हमें फॉलो कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन के अंदर मैं वो सारी वीडियोज़ डालूंगा जिनका इन्होंने जिक्र किया है, इनसे भी हम ले लेते हैं। Uh, कोई भी कमेंट में अगर चीज़ पूछनी हो तो वो मुझे जो है वो कमेंट में बताएगा, मैं इनको फॉरवर्ड कर दूंगा और वो होपफुली आंसर्स का दे देंगे। थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफिज़।